Hello everyone, welcome to our JEE पे जीत series. I am Sonali from LearnoHub, a free learning platform जहां आप पढ़ सकते हो math, physics, chemistry and biology और उसके साथ ही साथ जेई पे जीत सीरीज, वो भी बिल्कुल फ्री एट LearnoHub.com। तो चलो एवरीवन, हो जाओ तैयार। आज हम करने वाले हैं जेई सीरीज में मैथ्स के अंदर Properties of Triangles and Height and Distance के कॉन्सेप्ट एड ऑन। यस, तो ऑलरेडी आपने एक कॉन्सेप्ट एड ऑन यहाँ देख लिया है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जितने भी रूल्स हैं और जितने भी फॉर्मूले हैं, सबको अच्छे से समझेंगे और उसके ऊपर ढेर सारे एग्जाम्पल्स करेंगे। यस, तो get ready with your pen and paper so that we can start together. और ये देखो, ये हम आ चुके हैं Napier's Analogy पे, जिसे हम Tangent Rule भी कहते हैं। तो याद होगा आपको कि लास्ट वाले कॉन्सेप्ट ऑन में हमने किया था sine rule as well as cosine rule. तो अब चलते हैं अपने Tangent Rule पे, जहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे इस फॉर्मूले को भी हम डिराइव भी कर सकते हैं और बहुत ईजिली याद भी कर सकते हैं। देख लो सबसे पहले कि फॉर्मूला है क्या, tan of b minus c by two, तभी ये Tangent Rule कहलाता है, ठीक है। Okay, so tan b minus c that means यहाँ पे हमने दो दो एंगल यूज़ की है बी एंड सी को, फाइन। अब देखो, जैसे ही इस एंगल के लिए हमें लिखनी होती है वैल्यू, तो यहाँ क्या आ जाता है, जो भी एंगल यहाँ लिख रहे हो आप, जैसे कि अगर b minus सी लिखा तो उसके रेस्पेक्ट में आपको बस यहाँ साइड लिख लेना है, that is b minus c हमने साइड के फॉर्म में लिख लिया, एंड अपॉन यहाँ माइनस लगाया है तो नीचे लगा दो प्लस, डन। अब उसके बाद जो एंगल यहाँ नहीं यूज़ की है उस एंगल को यूज़ कर लेना है, that means cot of A by two हो जाएगा, दैट इज ऑल डन। यहाँ पे ये फॉर्मूला हमने याद किया। तो सोचो इसी तरह से अगर मुझे tan of c minus A by two चाहिए होगा तो क्या लिखेंगे, tan है तो साथ में कॉट आने वाला है उधर, बस इतना ध्यान रखना, ठीक है। तो tan of c minus A by two चाहिए, क्या करेंगे, c minus ए लिया है तो that means यहाँ पे भी c minus A upon c plus A करोगे, और सी ए को यूज़ कर लिया है तो बचा क्या, b, so cot of b by two, देख सकते हो आप। यस, अंडरस्टूड। तो याद करना समझ रहे हो, बहुत ईजी है। तो ये लास्ट वाला आप खुद से ट्राई करो लिखने का कि अगर राइट हैंड साइड ना देख के आप इसको सिर्फ लिखना चाहो तो क्या लिखोगे, ठीक है, क्लियर। तो चलो अब देखते हैं कि ये आया कैसे। तो आपको याद ही होगा कि हमने साइन रूल में क्या पढ़ा था, ए अपॉन साइन ए, ठीक है, इक्वल्स टू, जैसे ही मैं बोल रही हूँ फटाफट से आप पेपर में लिख लो खुद से, रिकॉल करो कि साइन रूल क्या था, ओके, और हमने बहुत सारे क्वेश्चंस भी किए थे उस पर, डन। तो that is sine B and then C upon B हम लिखते थे साइन सी, और अपने नीड के हिसाब से हम इसे अज्यूम कर लेते थे भाई ये कोई भी एक कांस्टेंट के हो सकता है, डन। ये तो हमें पता है कि this is nothing but sine rule, okay. तो ये जो साइन रूल है ना, इसे हम यहाँ यूज़ करने वाले हैं टू प्रूव this कि कैसे ये आया है। तो अपने पास ट्रायंगल आप देख ही सकते हो, जैसे ये सारे वर्टिसेस हैं हमारे पास, ये वर्टिकल जो भी है, और यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, ये वर्टेक्स है, और यहाँ वर्टिकल क्या ही बोल रही हूँ मैं, and this is nothing but A, that means A जो वर्टेक्स है उसके साइड वाले, उसके सामने वाले जो होगी side that is A, बी के सामने वाली साइड बी है और सी के सामने वाली साइड सी है। तो जैसा हमने वहाँ पे अज्यूम किया था सेम ट्रायंगल को यहाँ पे भी अज्यूम कर रहे हैं। डन, ओके। और ये कोई भी ट्रायंगल हो सकता है, इट इज नॉट नेसेसरी कि राइट एंगल ट्रायंगल हो। डन। चलो अब देखते हैं हमारे पास राइट हैंड साइड में है क्या। तो वी कैन सी कि राइट हैंड साइड में हमारे पास है b minus c upon b plus c है, ठीक है, and into cot of A by two, correct, इतनी सी बात है। अब इसे हम ट्राई करेंगे कि tan of b minus c by two के फॉर्म में कन्वर्ट करें। तो एज यू कैन सी क्या बताया था मैंने आपको कि साइन रूल कब यूज़ करना है और कोसाइन रूल कब। जब भी अपने पास दिख रहा है कि b माइनस सी का फॉर्म है, दैट मीन सेपरेट है अपना साइड, तो जब भी सेपरेट साइड हो तो यहाँ पे हम लोग आराम से साइन रूल यूज़ कर सकते हैं। बट यही अगर साइड्स हमारे मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में होते हैं, जैसे कि b इंटू सी या फिर बी स्क्वायर का फॉर्म होता है, तो वहाँ हम ट्राई करते हैं कि we have to use the cosine rule, ठीक है। तो चलो यहाँ एज वी कैन सी कि b माइनस सी है, तो क्यों ना b और c को हम इस फॉर्मूले को यूज़ करके एंगल के टर्म में लिख लें, करेक्ट। तो एज यू कैन सी कि b की जगह लिखना होगा तो क्या लिख सकते हो, k into sine b, c की जगह पे k into sine c, right, we can do that. तो क्यों ना यहाँ पे k कॉमन ले लिया जाए तो हमारे पास क्या बचेगा, perfect, sine b minus sine c, done. And divide by यहाँ से भी हम k कॉमन ले लेते हैं तो क्या मिलेगा, सेम मिलेगी value sine b, but only the difference is what, यहाँ पे अपना प्लस आ गया है, क्लियर। एंड यहाँ पे अपने पास कॉट ए बाई टू तो पहले से ही था, है ना। अब देखो इस के एंड के को हम कैंसिल करा सकते हैं, करा दिया। अब देखो यहाँ के बाद हम क्या लिख सकते हैं, sine B minus sine C, क्यों ना हम फॉर्मूला यूज कर ले ट्रिग्नोमेट्री का, करेक्ट। तो sine C sine sine minus sine D क्या होता था, two sine C minus D by two into cos C plus D by two, correct, याद है ना। तो बस उसी फॉर्मूले को यहाँ पे बिठा दो। तो दिस इज टू, पहले माइनस है तो दैट मीन साइन आएगा माइनस के साथ, तो b minus c by two हो गया, इंटू कॉस आएगा प्लस के साथ तो b plus c by two, done. And divided by यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, as you can see plus है तो पहले साइन आएगा प्लस के साथ तो b plus c by two and then cos b minus c by two, clear, and then it is multiplied by cot of A by two. अब आप थोड़ा सा ध्यान देना, we are talking about a triangle, है ना। और यहाँ देखो b प्लस सी का की जो वैल्यू है उसे हम क्या लिख सकते हैं, you know that a plus B plus C, जो तीनों ही एंगल को हम ऐड करने वाले हैं तो क्या मिलेगा, ऑफ कोर्स पाई मिलने वाला है, दैट इज 180 डिग्री। तो यहाँ से अगर मुझे b प्लस सी चाहिए तो हम क्या करेंगे, पाई माइनस ए करेंगे, बिल्कुल राइट। तो जैसे ही पाई माइनस ए करोगे तो b plus c by two की वैल्यू कितनी हो जाएगी, pi by two minus A by two होगी या नहीं, यस होगी। Are you getting this point, correct. तो हमें ये समझ में आ गया है that whenever we are doing this तो हमारे पास value pi by two minus A by two आ रही है, ठीक है। अब इसे हमें यूज़ करना है, ओके। सो सबसे पहले ये देख सकते हो टू टू कैंसिल हो गया और यहाँ पे cos of b plus c by two and upon sine of b plus c by two को क्या मैं लिख सकती हूँ, cot of b plus c by two, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, yes. And into again here you can see ये क्या है, sine of b minus c by two and यहाँ पे है cos of b minus c by two, तो साइन बाई कॉस क्या होता है? Nothing but tan. So can I write this as tan of B minus C by two? बिल्कुल, और पहले से जो चल रहा था साथ वो तो रहेगा ही साथ, है ना। डन। अब इसे आराम से मैं लिख सकती हूँ, this is nothing but pi by two minus A by two and this is multiplied by the same thing that is here already written. तो यहाँ पे ये सारा कुछ लिख दिया। अब मुझे खुद बताओ cot of pi by two minus theta क्या होता है? Nothing but tan theta, right. So this is nothing but tan of A by two, ये है अपना tan of B minus C by two, और ध्यान देना ज़रा, this is cot of A by two, cot of A by two and tan of A by two cancel होगा या नहीं एक दूसरे के साथ? यस, बिकॉज एक दूसरे का रेसिप्रोकल है, कैंसिल हो गए। तो हमारे पास टर्म क्या बचा जो हमें चाहिए था, that is tan of B minus C by two. तो can you see this is nothing but L H S. तो हमने एक प्रॉपर्टी तो यहाँ पे एक जो रूल थी उसे तो हमने यहाँ प्रूव कर दिया। अब ये दूसरा और तीसरा तो आराम से आप कर ही सकते हो सेम रूल लगा के। अंडरस्टूड, गॉट द आइडिया कि कैसे ऐसे प्रूव करते हैं। और यहाँ पे आपको हमेशा ज़रूरत भी नहीं है प्रूव करने की, आपको बस ये फॉर्मूला हमेशा रिकॉल करना है, याद रखना है, और याद करने का तरीका आपने देख ही लिया है। जो भी एंगल यहाँ है सेम साइड यहाँ लिखो, ऊपर माइनस रखो, नीचे प्लस करो, और जो एंगल नहीं है उसे यहाँ यूज़ कर लो। डन, क्लियर। तो चलो इस पे एक अच्छा सा क्वेश्चन देखें। और ये देखो, ये हम आ चुके हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट पे, क्योंकि क्वेश्चन नंबर सेवन तक हमने कर लिया था लास्ट वाले कॉन्सेप्ट ऑन में, राइट। तो देख सकते हो क्वेश्चन आया हुआ भी है JEE Main में 2019 में, और अभी अभी हमने देखा था Napier's Analogy Tangent Rule, तो ये क्वेश्चन भी उसी के ऊपर बेस्ड है। फाइन, तो अच्छे से देखो और समझो कि कैसे हमें, अगर ये तो टॉपिक हमें पता है इसलिए, अगर नहीं पता होता तो कैसे सोचते कि ये कैसे बनेगा और कौन सा रूल यहाँ लगेगा, ठीक है। तो देखो यहाँ इन अ ट्रायंगल एबीसी, तो जैसे ही ये ट्रायंगल आए ना तो दिमाग में सबसे पहला थिंग जो आना चाहिए वो ये है कि 180 डिग्री होगा इसके एंगल का सम, ठीक है। ट्रायंगल का मतलब ही यही है कि 180 डिग्री होना चाहिए उसके सारे एंगल का सम, तो ये एकदम दिमाग में तुरंत से क्लिक करना चाहिए, ठीक है। अब इसके बाद क्या गिवन है, if angle A plus B equals to 120 degree. Now tell me, अभी जो हमारे दिमाग में क्लिक हुआ था कि 180 डिग्री, उसमें से बता दिया गया है ए प्लस बी की वैल्यू 120 है, तो ऑफकोर्स सी की वैल्यू कितनी आ गई, 60 डिग्री। तो चलो हमें ये समझ में आ गया कि एंगल सी जो है वो कुछ नहीं बल्कि 60 डिग्री है, ठीक है। ये हमने यहाँ से निकाल लिया, डन, ठीक है। अब ए की value, that means side A given है, साइड बी भी गिवन है, देन द रेशियो ऑफ, अच्छा रेशियो चाहिए किसका भाई, एंगल ए एंड बी का क्या होगा ये बताना है। तो आप मुझे बताओ कि कैसे सोचोगे, इतनी सारी वैल्यूज ऑलरेडी गिवन है, ए प्लस बी बता दिया गया है, ए पता है, बी पता है साइड, और यहाँ एंगल सी भी पता है, राइट। अब हमें ए एंड बी का रेशियो चाहिए, इसका मतलब कायदे से ए एंड बी की वैल्यू चाहिए, करेक्ट है ना, यही मतलब है। अब ए एंड बी की जो वैल्यू चाहिए वो हम कैसे निकाल सकते हैं, A plus B अगर पता हो तो ऑफकोर्स अगर ए माइनस बी पता कर ले तो बहुत ही ईजी हो जाएगा, है ना। और ए माइनस बी पता करने के लिए हमारे पास अभी अभी एक रूल आया था, Tangent Rule. उसमें क्या कह रहा था कि अगर मैं लिख दूँ tan of A minus B by two तो हमें वैल्यू पता है। क्या वैल्यू पता है? Tell me. Yes we can write, जो भी यहाँ रहता है ए बी उसी को लिखते हैं साइड के फॉर्म में। तो ए माइनस बी अपॉन बस यहाँ पे प्लस लगा दो और फिर क्या है, जो एंगल नहीं है उसे यूज़ करना है कॉट के साथ। So cot of C by two करना है। Are you getting this? Yes. तो बस देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड बस अननोन है, अपने राइट हैंड साइड में सारी वैल्यू हमें पता है। लिख डालो सबकी वैल्यू। तो ए माइनस बी यहाँ से करोगे डायरेक्टली तो यू कैन सी कि root three root three cancel, one plus one हो जाएगा two, done. A plus B करोगे तो क्या हो जाएगा, one minus one cancel, two root three, तो लिख दो यहाँ। And then cot of C by two का मतलब cot thirty degree, and you know कि कॉट थर्टी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, one one not one by root three, tan thirty degree होती है वन बाई रूट थ्री, बट यहाँ क्या है कॉट थर्टी डिग्री, सो क्या होगा root three, right. So here we can do this root three, done. अब आप देखो तो सारा कुछ ही कैंसिल हो गया, आपको मिल गया one. And tan of theta equals to one का मतलब क्या होता है, correct, theta is nothing but 45 degree. That means from here a minus b by two की जो वैल्यू है वो कुछ नहीं बल्कि 45 डिग्री आ गई। अब जैसे ही a minus b की वैल्यू मैंने पूछी तो कोई भी बता सकता है दिस इज 90 डिग्री। आप मुझे बताओ a minus b की वैल्यू है 90 डिग्री, राइट, और यहाँ पे a plus B की वैल्यू है 120 डिग्री। क्या आप मुझे ये नहीं बता सकते कि a एंड b की वैल्यू कितनी होगी? यस, कोई भी बच्चा मुझे बता सकता है, तो जल्दी से मुझे बताओ कि दोनों की वैल्यू कितनी होगी। कुछ नहीं करना है, यहाँ कैंसिल करा दो। So from here what you are getting, two A की वैल्यू आ जा रही है अपनी, दोनों को बस ऐड करना है, दैट इज नथिंग बस कितना हो गया 210 डिग्री, करेक्ट। 210 जैसे ही हुआ, सो फ्रॉम here ए की वैल्यू कितनी आ गई है 105 डिग्री। अब मुझे बताओ अगर ए की वैल्यू 105 है, इसका मतलब बी की value, yes of course we can say that nothing but 15 degree हो गई। तो ए एंड बी की वैल्यू अगर आप निकाल लिए हो तो कोई भी मुझे बता सकता है that what will be the ratio of A and B, and it will be what, correct, it will be nothing but 105 upon 15 degree. और कितने बार में कैंसिल होता है, 15 7 टाइम्स में, that is nothing but seven is to one. So this is the answer. देख लो ऑप्शन कौन सा है। सो, पहला ही ऑप्शन आपका है correct option. Understood? So this is the answer. Done. Clear? समझ में आई बात कि कैसे क्वेश्चन को हम देखते हैं, समझते हैं और अपने अकॉर्डिंगली फॉर्मूला एंड रूल लगाते हैं। ठीक है, तो चलो इसके आगे चलते हैं। And now here it is circumcircle of a triangle. तो सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि circumcircle of a Triangle होता क्या है। यस, हमेशा हमें ध्यान रखना होगा circumcircle of a Triangle का मतलब दैट मीन्स वो जैसे सर्कमफेरेंस याद रहता है ना, सर्कमफेरेंस क्या होता है, पेरीमीटर। दैट मीन्स हम जब सर्कल के बारे में बोलते हैं कि व्हाट इज द सर्कमफेरेंस, तो हम क्या बोलते हैं, उसके चारों तरफ की लाइन को हम चेक करते हैं, करेक्ट। तो ये जो लाइन है ना, एक ट्राइंगल का है सर्कम सर्कल, इसका मतलब जो भी ट्राइंगल है अपना उसके वर्टेक्स से ये पास होता हुआ जाएगा, ठीक है। तो वर्टेक्स से देख सकते हो पास होता हुआ जा रहा है, बट इसका सेंटर कहाँ पे होगा? सेंटर ऑफ कोर्स जो होगा वो कुछ नहीं बल्कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगा of side of that triangle का। Are you getting this point? That means ये जो लाइन है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है इस पर्टिकुलर लाइन BC का, दैट मीन्स इस साइड ए का, इसका मतलब this side is equal to this side. Got it? Understood? Similarly ये जो लाइन है, let us assume मैं इस पॉइंट को O बता दूं, तो this line is also nothing but perpendicular bisector of this line AC, इस साइड AC का, इसका मतलब B का, that means this side is also equal to this side. Got it? Similarly this O point से अगर मैं यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ कर रही हूँ तो this is also perpendicular bisector of this line AB। इसका मतलब ये वाली जो लाइन है this is, this is equal to each other. इसका मतलब ये वाला line that means B, let us assume कोई भी पॉइंट में मान लूँ अगर इसे F, तो BF is equals to FA। Got it? Clear है? तो ये ज़रूरी नहीं है कि हमेशा ये जो लाइन मैंने प्लॉट करी है ना ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होनी चाहिए, इट इज़ नॉट नेसेसरी। हम ऐसा भी ट्रायंगल बना सकते हैं और ऐसा भी सर्कम सर्कल बना सकते हैं। तो सर्कम सर्कल हमेशा ही जो है वर्टेक्स से पास करता हुआ जाएगा, बट इट इज़ पॉसिबल। सबसे पहले आप क्या करो, इसके सेंटर के लिए you have to draw the perpendicular bisector, ठीक है। जैसे ही आपने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ किया, अब उसके बाद आप वर्टेक्स से मिला सकते हो इन लाइंस को, तो वो डिपेंड करेगी कि वो स्ट्रेट लाइन आ रही है या नहीं आ रही है। It totally depends upon the situation and circle का साइज एंड ट्रायंगल का साइज, ठीक है, and shape also. Okay, done, got this idea. So this is very important. ये कभी भी ऐसा नहीं है कि ये स्ट्रेट लाइन ही होना चाहिए। ए से लेकर अगर लेट अस अज्यूम इस पॉइंट को मैंने डी मान लिया है, ठीक है, it is not always the case कि ए डी जो है वो स्ट्रेट लाइन होगा। इट इज़ पॉसिबल कि यहाँ से ओ से डी तो हमेशा परपेंडिकुलर होगा इस लाइन बी सी पे, बट ए ओ जो है वो थोड़ा सा तिरछा भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, उधर भी हो सकता है, एक स्ट्रेट लाइन में नहीं होना चाहिए, ऐसा मतलब नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अंडरस्टूड द आइडिया, ठीक है। जैसे ये बात समझ में आ गई है, अब समझो कि हमारे पास जो रूल है ना वो क्या कहता है। तो इस रूल को समझने के पहले आपके दिमाग में ये तो क्लिक किया होगा कि जैसे ही ये सर्कल हमने बनाया और इसके वर्टेक्स से पास होता हुआ जा रहा है, इसका मतलब इसका जो सेंटर है ओ, ओ से जो डिस्टेंस है अपना ए का, ऑफ कोर्स ये अगर, अगर रेडियस आर है तो ये वाला भी रेडियस आर होगा और ये भी रेडियस आर होगा। That means here we have O A is equals to O B is equals to O C.
Done, ये तो बिल्कुल सही है, करेक्ट है बिल्कुल। And this is nothing but equals to R here, और इस आर को हम बोलते हैं सर्कम रेडियस। ओके, क्या बोलते हैं? सर्कम रेडियस, बिकॉज हमने कहाँ से लिया है ये, ये लिया है फ्रॉम सर्कम सर्कल से, तो इसलिए सर्कम रेडियस है। और ये जो ओ सेंटर है उसे हम बोलते हैं circumcentre. Got this? So circumcentre अपना क्या है? Circumcentre is nothing but O, और ये जो सर्कम रेडियस है this is your R. Done, clear? तो इतनी सारी कहानी आप समझ लो about the circumcircle of a triangle के। डन। अब आगे चलते हैं और देखते हैं कि हमारे पास रूल क्या है। तो ये जो सर्कम रेडियस है ना R, and this is equal to A by two sine A. यहाँ कहाँ से याद आ रहा है, कुछ रिलेट कर पा रहे हो? यस, हमारे पास साइन रूल था जो कहता था कि A upon sine A is equal to B upon sine B equal to C upon sine C. तो वहाँ पे बस हमने क्या किया है, डिनोमिनेटर में एक टू ऐड मल्टीप्लाई कर दिया है। Got this? That means A upon 2 sin A equals to B upon 2 sin B equals to C upon 2 sin C कर देते हैं, तो this is nothing but equal to capital R. Clear? Understood the concept? तो ये आता कैसे है, तो इसके लिए बहुत ही सिंपल सा है। देखो यहाँ पे ये आर है अपना, आर हमें चाहिए, करेक्ट। अब देखो कि अगर मैं आपको सिर्फ ट्राइंगल इसके बारे में बात करने को कहूँ, that means we have the triangle here B O and C. That means सिर्फ ट्राइंगल बी ओ सी पे अगर थोड़ी देर के लिए आप फोकस करो तो इस ट्राइंगल में जो कि कहाँ से जा रहा है, ये ट्राइंगल ऐसा बन रहा है जो सर्कम सर्कल के सेंटर से क्रॉस पास करता हुआ बना रहे हैं हम, ठीक है। दैट मीन्स एक वर्टेक्स जो है वो सर्कम सर्कल का सेंटर है। Got it? तो ये तो प्रॉपर्टीज आपने नाइन टेन में ही कर ली थी कि दैट मीन्स जो भी अपने पास ये एंगल ए है और यहाँ जो एंगल बनेगा उन दोनों में कोई रिलेशन होता है? Do you remember this? That yes of course whatever this A angle is here, यहाँ पे वो टू ए एंगल बनता है। एंड हमें पता है कि एज ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, इसका मतलब this line is equal, this line is equal, ये एंगल इक्वल तो एस ए और ये लाइन तो ऑफकोर्स इक्वल है, तो एस ए एस के वजह से ये दोनों ट्राइंगल क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट, और कॉन्ग्रुएंट होने की वजह से this angle will be equal to this angle, और ऑफ कोर्स अगर ये पूरा का पूरा एंगल टू ए है तो this angle will be A and this angle will also be A और not. Got this idea? Understood the concept? Yes. तो ये जैसे ही समझ में आ गई बात हमें, अब तो हम आराम से इसको निकाल सकते हैं। अब पहुंच जाओ अब ट्रायंगल बी ओ डी में। तो जब मैं ट्रायंगल बी ओ डी की बात करूंगी तो इन ट्रायंगल बी ओ डी अपने आप को अगर चाहिए साइन ऑफ ए तो मुझे बताओ क्या लिखोगे? Sine A that means this is the perpendicular line, and perpendicular line को हम क्या लिख सकते हैं, ये जो बी डी है, बी डी इक्वल अपॉन हम क्या लिखेंगे, दिस बी ओ।
Got this? Understood? Now tell me कि अगर मैं इस साइन ए को लिखना चाहूँ, बी डी की जगह पे मैं क्या लिख सकती हूँ? This whole side is A, so of course B D is nothing but half of that, that means A by two, correct? Okay, and this B O is nothing but what? R only. So now tell me, अब यहाँ से अगर मैं आर की वैल्यू आपसे पूछूँ तो क्या बोलोगे? Nothing but A upon two sine A और नॉट? यस, तो जैसे मैंने आर के लिए निकाल लिया है A upon two sine A, similarly आप दूसरे ट्रायंगल को लेकर निकाल सकते हो R upon B upon two sine B, then R equals to C upon two sine C and so on. Clear? Understood? तो दैट मीन्स ये फॉर्मूला कैसे आता है अब तो अच्छे से समझ में आ गया। अब यहाँ पे एक और फॉर्मूला हमारे पास बनता है और वो क्या है, वो कहता है that R is equal to A B C by four delta, and delta is what? Nothing but correct area of the triangle. Do you remember this? That याद है ना कि एरिया ऑफ ट्रायंगल हम करते थे, निकालते थे, डेल्टा से अज्यूम करते थे। तो सबसे पहले तो डेल्टा को रिकॉल कर लो, क्या था डेल्टा हमारे पास? तो जब हम डेल्टा की बात करते थे तो याद करो यहाँ ए बी सी है, दैट मीन्स हमारे पास बी एंड सी का प्रोडक्ट दिख रहा है। कुछ याद आया? Yes, we have the formula that area of the triangle can be written as half into B C into nothing but sine A. जो भी यहाँ साइड यूज किया उसको छोड़ के जो एंगल है वो, करेक्ट, यही होता था ना। अब मुझे बताओ कि यहाँ पे हाफ ऑफ बी सी लिखा और यहाँ साइन ए जो है उस साइन ए की जगह पे क्या मैं लिख सकती हूँ उस वैल्यू को ए बाय टू अपॉन जो आर लिखा है, correct, that means nothing but A by two R, यही वैल्यू है ना। तो क्या इसको मैं उठा के यहाँ रख सकती हूँ? बिल्कुल। तो चलो लिख दिया ए अपॉन टू आर कर दिया। So from here what you can see, A B C upon आ गया अपने पास four R. So therefore of course R की अगर मैं वैल्यू लिखना चाहूँ तो क्या आ जा रही है, A B C upon four delta और नॉट? यस, आ रही है ना। समझ में आई बात कि क्या होता है ये? क्लियर क्लियर है, कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। तो जैसे ही ये वैल्यू आपके पास आ गई है, अब आप ध्यान में रखो कि हमेशा आपको प्रूव नहीं करना है, बट यू शुड नो कि कैसे आई है वैल्यू, तब दिमाग में वो चीज़ें रिकॉल हो जाती हैं अगर आप भूलोगे भी तो। नहीं तो ये दोनों formula is must to remember, ये एकदम याद करके रख लो बिकॉज ये आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस में यूज़ होने वाले हैं। ठीक है, तो चलो अब इस पे एक अच्छा सा क्वेश्चन देखते हैं और, और भी क्लियर करते हैं कि कॉन्सेप्ट ऑफ फॉर्मूले को कैसे लगाया जाता है। और ये रहा अपना question number 9। You can see in any triangle, जैसे ही ट्रायंगल बोला है क्या बोलना है, हमेशा दिमाग में फिक्स हो जाना चाहिए कि हाँ भाई जो एंगल का सम है वो कुछ नहीं बल्कि 180 डिग्री है। ठीक है, okay done. Sine A plus sine B plus sine C is equals to what? तो दैट मीन्स आपको यहाँ दिख रहा है कि आंसर जो है ना वो वैल्यू के फॉर्म में नहीं है, अदरवाइज कोई भी बच्चा आराम से इसको शॉर्टकट लगा के कर सकता है कि ए बी सी को अज्यूम कर लिया दैट नथिंग बट अगर मान लो मैं 60 60 60 डिग्री ले रही हूँ तो कोई मनाही नहीं है, बस बोला गया है ट्रायंगल और तो कुछ नहीं बोला गया है। इनकेस अगर मैं ए बी सी को इक्वल कर लेती तो क्या वैल्यू आ जाती है हमारे पास, root three by two plus root three by two plus root three by two.
बट हमें दिख रहा है कि वैल्यू ऐसा नहीं है कुछ, ठीक है। तो वैल्यू ऐसा नहीं है और हमें ये भी नहीं पता कि एस एंड आर में रिलेशन क्या है, नहीं तो हम उस तरह से भी निकाल लेते, करेक्ट। तो यहाँ क्या करना होगा, एस और आर दिख रहा है, दैट मीन्स हमें कुछ ऐसा सोचना होगा सो that इन सब की वैल्यू जो है वो इसी फॉर्म में हम लिख सकें, करेक्ट। और एस की वैल्यू याद है ना आपको कि क्या थी, एस का मतलब कुछ नहीं बल्कि क्या होता था, A plus B plus C by two, right. और आर की वैल्यू क्या होती थी, अभी अभी हमने देखा है कि अगर साइन के लिए जाएं हम तो यहाँ पे हमारे पास दो तरह के फॉर्मूले हमने पढ़े। एक तो पढ़ लिया था A B C upon delta, जो कि हमें नहीं चाहिए यहाँ, तो ये नहीं चाहिए तो भाई चलो हटा दो यहाँ से। दूसरा हमने क्या पढ़ा था, R equals to A upon correct two sine A, and we can see कि हमें साइन ए है, इसका मतलब हम इसे ही यूज़ करेंगे तो हमारा काम बनेगा। गॉट इट, अंडरस्टूड कि कैसे हम सोचेंगे कि कैसा कौन सा फॉर्मूला कहाँ लगाना है और हमें आंसर निकालना है। तो चलो अब फटाफट से sine A plus sine B plus sine C की अगर मैं वैल्यू लिखूँ, लेट अस अज्यूम इसे मैंने स्टार मार्क से दिखाया, तो क्या हो जाएगी वैल्यू, साइन ए की जगह पे आराम से लिख सकते हो ए अपॉन टू आर, तो चलो यहाँ लिख दिया A upon two R plus sine B की जगह क्या लिख सकते हो, B upon two R, correct. Sine C की जगह पे of course C upon two R, that's all, and that will be equals to R. You can see अगर वन अपॉन टू आर में यहाँ ले लूँ कॉमन तो हमारे पास बचा A plus B plus C, and you can understand कि ए अपॉन टू आर हो गया। A plus B plus C की जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, नथिंग बट टू एस। तो जैसे ही टू एस लिखा, टू टू हो गया कैंसिल, एस अपॉन आर आ गई आपके पास वैल्यू, तो ये हो गया आपका आंसर। कौन सा ऑप्शन है, you can see option B is the correct answer. था ना सुपर ईजी, इजंट इट? था ना बहुत ही ईजी और समझने में भी कितना आसान है कि कुछ नहीं, देखते ही समझ में आ गया कि यहाँ भाई हमें वैसे ही कुछ फॉर्मूला लगाना है सो that result जो मिले वो आर एंड एस के फॉर्म में मिले, और एस तो बहुत ही ईजी है, A plus B plus C का फॉर्म है, करेक्ट। चलो देखते हैं एक और अच्छा सा क्वेश्चन, और ये रहा अपना नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि क्वेश्चन नंबर 10। यहाँ देख सकते हो क्या है, इफ अ रेडियस, ठीक है, ऑफ अ सर्कम सर्कल, समझ में आ गई बात क्या है सर्कम सर्कल, याद है ना ध्यान से, yes, of an isosceles triangle, अच्छा अब ट्रायंगल भी है आइसोसेलेस, पी क्यू आर नाम बता दिया गया है, ठीक है, is equal to P Q equals to P R. That means basically जो यहाँ पे बोला गया है वो क्या है कि पी क्यू आर जो है एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है और यहाँ पे पी क्यू जो है that is equal to R है, ठीक है ना, पी आर है, done, and this is equal to actually जो रेडियस है वो है, ठीक है, of circumcircle. Then the angle P is what, तो आपको यहाँ एंगल पी के बारे में बतानी है कहानी कि क्या होगी इस एंगल पी की वैल्यू, ठीक है। तो अब देखो जैसे ही ये पिक्चर दिखा हमें सबसे पहले सर्कम सर्कल को ड्रॉ कर लेना है, है ना। तो अगर मैं सर्कम सर्कल यहाँ ड्रॉ करूँ तो दो तरीके हैं इसको सॉल्व करने के, मैं दोनों ही तरीका आपको बता रही हूँ। तो सर्कम सर्कल का मतलब क्या होता है कि भाई अपना जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है ना, ऐसा ही होता है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, उस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का जो सेंटर है that is the centre of that circumcircle, और जो रेडियस होगा that is equals to nothing but this one. तो अब मैं चलो कलर चेंज कर लेती हूँ so that it will be clear for you. That means ये होगा इसका रेडियस, तो लेट अस अज्यूम ये आर मैंने अज्यूम कर लिया, सो दिस आर. अब यहाँ से मैं एक सर्कल बना सकती हूँ आराम से, है ना।
यही है, अज्यूम कर लो कि भैया अच्छा सा सर्कल है, ठीक है। चलो अब जैसे ही ये सर्कल बना और लेट अस अज्यूम ये सेंटर अपना ओ है, अब मुझे बताओ कि इस पर्टिकुलर ट्रायंगल में हमें चाहिए क्या, हमें जो रिक्वायर्ड है वो है ये एंगल पी, करेक्ट। अब ध्यान देना, सिर्फ स-, अगर सर्कल से ही, इस पिक्चर से ही आप इसका आंसर बता सकते हो। तो यहाँ पे गिवन क्या क्या है, that this R is equal to this P Q line, correct. तो सोचो कि अगर ये आर जो है वो equal to this P Q line है और ये भी अपना आर है, तो इस पर्टिकुलर ट्रायंगल में दैट मीन्स मैं अगर ट्रायंगल पी क्यू ओ की बात करूं तो हमें क्या दिख रहा है, this triangle P Q O की ये वाली साइड भी इक्वल है, ये वाली साइड भी इक्वल है, ये वाली साइड भी, इसका मतलब this is an equilateral triangle और नॉट? यस ऑफ कोर्स, तो this is an equilateral triangle, correct हो रहा है ना? ओके फाइन। तो जैसे ये इक्विलैटरल ट्रायंगल हुआ तो that means this angle, that means Q P O जो एंगल है वो कितनी बन के आ गई है, 60 डिग्री, करेक्ट, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे एंगल में, दैट मीन्स दूसरे ट्रायंगल में। अब मैं अगर बात करूं इस पर्टिकुलर ट्रायंगल की, are you getting this? That means if I am talking about P O R, P O R है, ठीक है, पी ओ आर के बारे में बात करूं तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे भी this is R, this is R and this is nothing but P R जो कि इक्वल है, तो ये भी इक्विलैटरल ट्रायंगल हुआ या नहीं? यस ऑफ कोर्स ये भी हुआ। तो जैसे ये अगर इक्विलैटरल ट्रायंगल हो गया, इसका मतलब क्या समझ में आया कि ये वाले भी जो एंगल है that is also 60 degree, correct. तो जब ये दोनों 60 डिग्री है तो फिर एंगल अपना 60 प्लस 60 नहीं हो जाएगा, that is 120 degree of course होगा। तो जैसे ही ये 120 डिग्री हुआ, देख लो आंसर कौन सा है, वी कैन सी कि कोई पाई के फॉर्म में है, तो ऑफ कोर्स ये क्या होता है 2 pi by three, so this will be the answer और ऑप्शन डी जो है वो हो जाएगा अपना perfectly correct answer. Understood, clear. तो यहाँ बिना किसी फॉर्मूले के बस कॉन्सेप्ट जो आपने बचपन से पढ़ा हुआ है, दैट मीन्स पहले से ही इन सर्कल आपको सर्कम सर्कल का आइडिया है, तो इसके हिसाब से हम इसे देखते के साथ बता सकते हैं कि क्या होगी अपने एंगल पी। क्लियर, ठीक है। तो दिस इज वन मेथड। अब चलते हैं दूसरे ट्रेडिशनल मेथड पे जहाँ पे हमने फॉर्मूले के बारे में देखा था। तो सबसे पहले मुझे बताओ, यहाँ पे सर्कम सर्कल की रेडियस के बारे में बोला गया है, तो अगर ये अपना आर है, ठीक है, और एंगल यहाँ पे क्या है, ट्रायंगल पी क्यू आर है, तो आप मुझे बताओ कि आर इक्वल्स टू हमें क्या लिखना होता था, A upon two sine A करते थे, बट यहाँ हम ए और साइन ए के बारे में नहीं बोलेंगे, पी एंड साइन पी के बारे में ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे लेट अस अज्यूम मैं अगर इस ट्रायंगल को देखूं पी क्यू आर को, तो यहाँ अगर मैं साइन आर लिख रही हूँ तो उसके सामने वाला क्या होगा, साइड स्मॉल आर होगा, होगा ना? Yes, so can I write small R की जगह पे पी क्यू? बिल्कुल, तो पी क्यू अपॉन हमें क्या लिखना है, टू साइन आर, अंडरस्टूड, Got the idea? Correct. चलो अब आपको क्या पता है कि this R is equal to basically P Q. तो जैसे ही ये वाली वैल्यू मिली हमें तो हमें क्या समझ में आ गया कि साइन आर की वैल्यू आ गई है वन बाई टू, और जैसे ही आप बोलोगे साइन आर की वैल्यू वन बाई टू है, इसका मतलब एंगल आर की वैल्यू कितनी है, करेक्ट थर्टी डिग्री। अब सोचो कि अगर एंगल आर की वैल्यू अपनी थर्टी डिग्री आ गई है, चलो यहाँ पे एक ट्रायंगल बना देती हूँ, उसको और हौच-पौच नहीं करती, ठीक है। तो ये P था, ये Q था, ये R था, ये दोनों साइड इक्वल थे। तो हमने एंगल आर निकाल लिया है थर्टी डिग्री और हमें पता है this is an isosceles triangle, तो ये साइड इक्वल है, ये साइड इक्वल है, तो ऑफकोर्स ये दोनों एंगल भी तो इक्वल होते हैं ना। इसका मतलब एंगल Q भी कितनी होगी अपनी, दिस थर्टी डिग्री ओनली। तो दैट मीन्स एंगल आर और एंगल क्यू की वैल्यू थर्टी डिग्री अगर है तो मुझे बताओ एंगल पी की वैल्यू कितनी होगी। ऑफ कोर्स 180 डिग्री माइनस सिक्सटी, इसका मतलब 120 degree. So this will be the answer और नॉट। और इसको हम क्या लिखते हैं, टू पाई बाई थ्री। तो समझ में आई बात कि किसी भी मेथड से जाओ your answer will be always the same. Clear? तो जो भी आपको अच्छा लगता है मेथड उसे चूज करो, इस क्वेश्चन को आंसर, इसका आंसर लाओ, सॉल्व करो और चलते हैं आगे अपने इन सर्कल के ऊपर। और ये देखो, ये हम आ चुके हैं अपने Incircle of a Triangle पे। तो अभी देखा था आपने सर्कम सर्कल क्या होता था, ट्रायंगल अंदर रहता था, सर्कल बाहर रहता था। इन सर्कल नाम से समझ में आ ही रहा होगा, in circle that means triangle के अंदर है अपना सर्कल, देख सकते हो। यस, तो सबसे पहले इन सर्कल का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लो कि होता क्या है। जैसे हमने जब सर्कम सर्कल के बारे में बात की थी तो क्या था, वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता था, उसका जो अपना इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता था वो होता था circle, centre of the circumcircle, correct. और रेडियस क्या होता था, वर्टेक्स से जो डिस्टेंस होता था वो होता था अपना रेडियस। डन। अब इन सर्कल जो है बिल्कुल अलग है उससे। इन सर्कल का मतलब क्या है, एक तो सर्कल जो है वो यहाँ पे वर्टेक्स को टच नहीं करता बल्कि साइड्स को टच करता है। और साइड्स को किस तरह से टच करता है तो ये ध्यान में रखना, यहाँ जो है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर की बात हम नहीं करते, Angle Bisector की बात करते। दैट मीन्स यहाँ पे देख सकते हो ये जो अपना एंगल है, थोड़ा सा अच्छा कलर लेती हूँ जो इसके अंदर दिखे। देखो दिस इज द एंगल, ये अगर ए पॉइंट है अपना तो ये होगा ए बाई टू एंगल और ये भी होगा अपना A by two angle. Are you getting this? That means angle bisector का जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है that is your centre of the incircle. Got it? Understood the point? क्या है जो भी अपना है यहाँ Angle Bisector, that means अगर मैं ये लाइन ड्रॉ कर रही हूँ इसका मतलब this is your B by two और this is also your B by two angle. यहाँ पे अगर मैं यहाँ बाइसेक्ट कर रही हूँ एंगल को, इसका मतलब दिस इज, यहाँ पे मैं इस तरह से दिखा देती हूँ, this is your angle C by two, this is also your angle C by two. तो Angle Bisector जिस भी पॉइंट पे मीट करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, वो होता है centre of the incircle, correct? ठीक है, तो इन सर्कल का सेंटर ये है।
अब इस सेंटर से जो हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं perpendicular, got it, on the side, वो होता है, इसको चलो मैं दूसरे कलर से दिखाती हूँ। तो सर्कल से जो हम परपेंडिकुलर, यहाँ सर्कल के सेंटर से जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं वो होता है अपना radius of this circum circle. और ये रेडियस ड्रॉ कैसे होता है, अगर ये सेंटर है तो बस इसका रेडियस आप ड्रॉ कर लो परपेंडिकुलर किसी भी साइड पे, और वहाँ जब आप मैच करोगे then you will see it is just touching at only one point. Got it. तो ये है अपना इन सर्कल। Understood the concept. तो बस ये चीज़ें ध्यान में रखना, Angle Bisector, और यहाँ जैसे उस पॉइंट पे मीट किया, इंटरसेक्टिंग पॉइंट मिला, वहाँ से हमने क्या किया है, एक perpendicular, only the perpendicular not bisector. You can see कि डिस्टेंस भी क्या है, डिफरेंट है यहाँ, राइट। तो यस, ये परपेंडिकुलर है, ये जैसे ही हम ड्रॉ करते हैं तो वो होता है अपना रेडियस, और इस रेडियस को यहाँ पे हम डिनोट करते हैं स्मॉल are से, ठीक है। तो ये स्मॉल are मैंने यहाँ पे दिखा दिया, डन। ये अपना स्मॉल are है। तो ये जो अपने पास सर्कल इस तरह की बनी है जिसे हम इन सर्कल बोलेंगे, तो हमारे पास रेडियस का फिर से अपने पास कुछ ना कुछ रिलेशन बन के आएगा एंगल्स के साथ। तो यहाँ जो रिलेशन है वो कुछ इस तरीके का है, क्या है, R equals to delta upon S. अब मुझे बताओ ये R equals to delta upon S का मतलब समझ में आ रहा है क्या होता है? ये R and delta and S, small R is the radius of the incircle, delta क्या है, area of the triangle, S क्या है, A plus P plus C by two, correct, यही था ना, याद है सारी चीज़ें। अब कैसे हम इसे देखेंगे कि क्या आया कहाँ से और कैसे हम इसे निकालते हैं, तो इसके लिए सिंपल सा तरीका है। देखो, अगर मैं इस पूरे ट्रायंगल ए बी सी के बारे में बोलूँ तो ट्रायंगल अगर ए बी सी का एरिया है अपने पास डेल्टा, लेट अस अज्यूम, ठीक है, तो एरिया क्या होता है, इसे मैं डिवाइड कर सकती हूँ कुछ इस तरीके से भी ना, दैट मीन्स एरिया ऑफ, अगर मैं बोलूँ ए ओ, अगर ये सेंटर अपना ओ है तो area of triangle A O C, ठीक है, plus area of the triangle this C O B, ठीक है, then plus area of the triangle B O A अगर मैं लिखूं तो क्या कोई गलती होगी? इस पूरे ट्रायंगल का एरिया मैं लिख सकती हूँ ना, this area plus this area plus this area, कोई दिक्कत नहीं है। यस, नाउ डन। अब बताओ मुझे जो area of the triangle A O C है, दिस ट्रायंगल, ठीक है, ये क्या दिख रहा है आपको कि इस एरिया को अगर मैं लिखना चाहूँ तो क्या लिखूंगी, half into base into height होता है, base is what, nothing but A C and this is given by B, तो हाफ इंटू बी इंटू जो इसकी हाइट है वो कितनी है, परपेंडिकुलर दिख रहा है ना, कितना है इसके ऊपर, R, that means half into B into R हो गया।
Correct, done. Plus similarly इस पर्टिकुलर ट्रायंगल के लिए क्या हो जाएगा, nothing but half into A into R. Similarly the third triangle के लिए क्या होगा, half into base is nothing but C into the height is nothing but R. Got it? Understood? So from here what we are getting that delta is equal to, अगर मैं हाफ कॉमन ले लूँ, आर भी कॉमन ले लूँ, तो क्या बच रहा है, A plus B plus C. And you know कि A plus B plus C की वैल्यू कितनी होती है, 2 into S. So 2 into यहाँ से हमारे पास क्या आ गया है, two S R upon two, two two हो गया कैंसिल। तो अगर मुझे आर चाहिए तो मैं क्या लिखूंगी, डेल्टा अपॉन एस लिखूंगी या नहीं? बिल्कुल क्लियर, अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट कि कैसे हमारे पास ये वैल्यू आती है। यस, डन है। तो ये जैसे ही बात समझ में आ गई तो आप समझ सकते हो कि अब डेल्टा को लिखना है आर एंड एस के टर्म में तो हम लिख सकते हैं, आर को लिखना है डेल्टा एंड एस के टर्म में तो लिख सकते हैं, एस को लिखना है डेल्टा एंड आर के टर्म में तो लिख सकते हैं, करेक्ट। तो जो भी हमारे पास चीज़ें हैं मौजूद है, जो अवेलेबल नॉलेज है, उसी के हिसाब से आप देख सकते हो कि कैसे हम डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मूले पे पहुँच जाते हैं, ठीक है। अब देखो ये सेकंड वाला फॉर्मूला, सेकंड फॉर्मूला क्या कहता है, एस माइनस ए, एस की वैल्यू आपको पता है A plus B plus C by two होती है, ठीक है, okay, minus A into tan of A by two, that means जो भी हम यहाँ साइड सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं उसी एंगल का हम हाफ ले रहे हैं टेन के फॉर्म में, ठीक है। तो ऐसे याद रखना, delta equals to S minus A into tan A by two. अब इसको याद करने के लिए सोचो, इसको समझने के लिए देखो कि कैसे हम इसे प्रूव करेंगे। अब देखो ए बाई टू यहाँ से समझ में आ रहा है, तो लेट अस अज्यूम हम यहाँ पे एंग जो ट्रायंगल है ए ओ, और अगर ये पॉइंट मैंने डी अज्यूम कर लिया D, in triangle A O D में अगर मैं देखूँ तो क्या लिख सकती हूँ, अगर मैं बोलूँ आपसे लिखने के लिए tan of A by two, तो क्या लिखोगे मुझे बताओ, tan of A by two P by B होता है, आपको पता है, करेक्ट। तो हम लिख सकते हैं यहाँ आर अपॉन, गलती से भी बी बाई टू मत लिखना, this is not perpendicular bisector, but ये क्या है अपना बस परपेंडिकुलर है, दिस साइड का हमें कुछ आइडिया नहीं है। तो लेट अस अज्यूम ये जो है ए डी हो गया, ए डी लिख सकती हूँ। अगर सोचो कि मैं इस ए डी को कुछ नहीं बल्कि मान लूँ दिस इज एक्स, ठीक है, ए डी, तो ये वाली लाइन कितनी हो जाएगी, this D B D C will become what, nothing but tell me क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा बी है तो बी माइनस एक्स होगा, होगा ना। हम्म, अब मुझे बताओ कि ये जो इन सर्कल की प्रॉपर्टी जो आपने क्लास 9 एंड 10 में करी थी वहाँ से, और ऐसे भी आप सोच के देखो कि ये वाला ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल में आपको क्या दिख रहा है, this angle is same, this angle is same, that is this angle is also same, correct होगा ना, यस। तो इस केस में आप देख सकते हो यहाँ पे कि ये वाली side that means A C जो है, are you getting this point, that means A C जो लाइन है इसके लेंथ और दिस ए डी की लेंथ है, दैट मीन्स ये सी नहीं है, लेट अस अज्यूम इसे मैंने मान लिया एफ, ठीक है, तो दिस ओ एफ, ठीक है। तो ये जो डिस्टेंस है और ये जो डिस्टेंस है, जब एक सर्कल का जो टेंजेंट हम ड्रॉ करते हैं, बेसिकली कायदे से क्या है, एक टेंजेंट है, तो किसी पॉइंट से अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो आपको क्या समझ में आता है, अगर वो Angle Bisector के जैसे काम कर रहा है, so this distance and this distance is same और not, yes of course, that means ये वाला डिस्टेंस भी अपना क्या हो गया, एक्स, करेक्ट, क्लियर। अगर ये वाला डिस्टेंस एक्स है तो ये वाली लाइन कितनी हो जाएगी, इस पूरे लाइन की वैल्यू थी सी, तो that means c minus x. अब अगर c माइनस एक्स ये है तो आप मुझे बताओ सेम प्रॉपर्टी जो हमने यहाँ पे लगाई है टेंजेंट वाली और ये Angle Bisector वाली, that means this point से लेके दिस पॉइंट तक, अगर ये एज्यूम कर लो मैंने ई एज्यूम किया है, तो this B E will be also equal to nothing but c minus x और नॉट, यस होगा, क्लियर है, ओके। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर मैं सी ई के लिए भी आपको सेम प्रॉपर्टी लगाने के लिए फिर से बोलूँ तो आप क्या बोलोगे, this will be also equal to nothing but b minus x होगा ना, यस। अब मुझे बताओ कि यहाँ आप देख सकते हो this is b minus x, this is c minus x, और हमें क्या चाहिए, अगर इस लाइन के बारे में हमें बात करनी है, so from here what you can see that a is equal to b minus x plus c minus x लिख सकती हूँ, बिल्कुल लिख सकती हूँ ना। अब इसको सॉल्व करके देखो तो आपके पास क्या दिख रहा है, a is equal to b plus c minus two x. Now tell me b plus c को क्या मैं लिख सकती हूँ टू एस माइनस बी, बिल्कुल लिख सकती two s minus a. So can I write this as two s minus a minus of two x. So from here अगर आप इसे सॉल्व करोगे तो क्या दिख रहा है, ये ए इधर आ जाएगा, आपके पास टू ए इक्वल्स टू आ रहा है two s minus two x. So कायदे से अगर मैं सिर्फ एक्स की वैल्यू आपको बोलूँ तो ये उल्टा कर सकते हो, that means s minus a होगा या नहीं, बिल्कुल होगा। Got this idea, understood the concept कि कैसे हमने यहाँ से सॉल्व किया है, कैसे ट्राई किया है सॉल्व करने के लिए, करेक्ट। तो जो जो सिंपल सा प्लस माइनस वाला लॉजिक था वही हमने यहाँ लगाया है और अपने पास रिजल्ट x की वैल्यू आ गई है s माइनस ए। अब मुझे बताओ कि यहाँ जो मैंने लिखा था आर अपॉन ए डी, इसका मतलब आर अपॉन एक्स, इसकी जगह मैं क्या लिख सकती हूँ, r upon s minus a लिख सकती हूँ या नहीं, बिल्कुल। सो फ्रॉम हियर इस आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, s minus a into tan of a by two होगा या नहीं, ऑफ कोर्स होगा। That means we have got the second result और not, yes, got it, understood the concept कि कैसे हम इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और कैसे हम निकालते हैं कि वैल्यू कहाँ से आई है, कैसे आई है, करेक्ट। तो आपको ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, this is only for your understanding. In case board exams में कभी आ जाता है इसे प्रूव करने के लिए, then you can use this concept, but जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वहाँ के लिए you have to remember this formula. ये दोनों ही फॉर्मूला ध्यान रख लेना बहुत ही ज़रूरी है। सिंपल तरीके से कैसे याद रखोगे, आर लिखा डेल्टा अपॉन एस, इसको आप याद कर लो किसी भी फॉर्म में, delta equals to R S के फॉर्म में भी याद कर सकते हो, जो भी आपको इजी लगता है वैसे आप इसे याद कर लो। डन।
और जो दूसरा फॉर्मूला है उसे याद करने के लिए सिंपल अगर मैं यहाँ एंगल चेंज कर दूँ, लेट अज्यूम ऐसा माइनस बी कर दूँ, तो क्या लिखोगे, nothing but tan of B by two. Clear है, समझ में आई बात? जो यहाँ पे हम साइड यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे उसी का एंगल लेके हम हाफ करेंगे। तो बी लिखा तो बी बाई टू, सी लिखा तो सी बाई टू करना होगा। डन, क्लियर? तो चलो इसके आगे देखते हैं। और ये देखो इन सर्कल में हमारे पास एक और भी प्रॉपर्टी आई है, एक और भी फॉर्मूला आया है जो हमने देखा था, क्या था वो, R equals to delta by S, ये याद कर लिया है। S minus A into tan A by two, ये भी याद कर लिया है। अब तीसरी जो हमारे पास प्रॉपर्टी है, दैट मीन्स तीसरा जो फॉर्मूला है वो क्या कह रहा है, four into capital R. Capital R याद आया? यस, ये तो इन सर्कल है। जब हम यहाँ बात करेंगे सरकम सर्कल की, दैट मीन्स जब एक सर्कल ड्रॉ किया जाएगा कुछ इस तरीके से, ठीक है, मैं एक अच्छा सर्कल नहीं ड्रॉ की हूँ मुझे पता है, but you have to assume कि ये एक अच्छा सा सर्कल है और जिसका जो रेडियस है इट इज़ नॉट कंपलसरी कि यही होगा, इसका रेडियस कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो जब दैट मीन्स कुछ भी इन द सेंस आपको पता है कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होगा वो होगा, कुछ भी का मतलब ये नहीं कि कुछ भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, ठीक है, डन। तो यहाँ पे अब मुझे बताओ कि इन दोनों फॉर्मूले को हमें इक्वेट करना है, इसका मतलब क्या दिख रहा है, दैट स्मॉल आर और कैपिटल आर में हमने ट्राई करी है यहाँ पे रिलेशन बताने की, ठीक है ना। तो कैपिटल आर और स्मॉल आर में जो रिलेशन है वो क्या कहता है, दैट यहाँ पे अगर मैं पहले आर एच एस की तरफ चलूँ तो अपने पास क्या है, four into capital R into sine of A by two, ठीक है, into sine of B by two, fine, and then sine of C by two, correct. तो आपको यहाँ देख के कुछ तो समझ में आ रहा होगा, हमें चाहिए स्मॉल आर और स्मॉल आर की वैल्यू डेल्टा अपॉन एस होती है। दैट मीन्स ए बी सी का अगर मैं फॉर्म ले आऊँ तो हमारा काम बनेगा, या तो डेल्टा के फॉर्म में आए तो हमारा काम बनेगा, करेक्ट। अब यहाँ ध्यान देना, साइन ए बाई टू है, साइन बी बाई टू है, साइन सी बाई टू है, करेक्ट। तो sine A by two, sine B by two, sine C by two कब हमने पढ़ा था, जब हम, हमने हाफ एंगल फॉर्मूले पढ़े थे, और हाफ एंगल फॉर्मूले को जब हम एस के साथ रिलेट करते थे तो क्या बन के आता था, do you remember that, sine A by two के लिए हम लिखते थे वहाँ पे this is equal to square root of S minus, जो भी एंगल नहीं होता था, साइक्लिक ऑर्डर बताया था, बी एंड सी लेंगे तो S minus B into S minus C upon जो भी यहाँ होता था बी एंड सी, ये हो जाती थी वैल्यू। तो क्यों ना उसी फॉर्म को यहाँ पे हम यूज़ कर ले। तो जैसे इस फॉर्म को आप यूज़ करोगे तो क्या मिलेगा, फोर आर तो ऑलरेडी है, स्क्वायर रूट ऑफ यहाँ पे हम लिख सकते हैं S minus B into S minus C divide by B C and then square root of B है तो दैट मीन्स एस माइनस हम क्या लिखेंगे साइक्लिक ऑर्डर में सी एंड देन ए, तो that means S minus A upon C A, जो ऊपर हमने सब्ट्रैक्ट किया उसे मल्टीप्लाई करते हैं into square root of again C है तो ए बी लिखना होगा, तो S minus A into S minus B divide by क्या हो जाएगा दिस ए बी का प्रोडक्ट।
डन, यही है। अब थोड़ा सा और सोचो और मुझे बताओ कि यहाँ पे स्क्वायर रूट के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें दिख रही हैं मल्टीप्लाई करने पे। एस माइनस ए दो बारी, एस माइनस बी भी दो बारी, एस माइनस सी भी दो बारी, दैट मीन्स सबका स्क्वायर दिख रहा है या नहीं, और स्क्वायर और स्क्वायर रूट क्या कभी साथ रह सकते हैं? नहीं, तो यहाँ हो जाएगा वो कैंसिल और हमें यहाँ पे न्यूमरेटर में क्या मिलने वाला है, सिर्फ S minus A into S minus B into S minus C and divided by यहाँ पे क्या चीज़ें हैं देख लो, A square B square C square है या नहीं, फिर से स्क्वायर आ गया और स्क्वायर रूट कैंसिल करा दो दोनों को, क्या मिलेगा ए बी सी। डन होगी ना यही कहानी, ठीक है। अब सोचो कि यहाँ पे आपको ए बी सी भी दिख रहा है, आर भी दिख रहा है और यहाँ S minus A, S minus B, S minus C दिख रहा है। तो कुछ रिकॉल हुआ, हमारे पास डेल्टा की जो वैल्यू है, एरिया की वैल्यू क्या होती थी, square root of S into S minus A into S minus B into S minus C होती थी या नहीं, फ्रॉम द हेरन्स फॉर्मूला होती थी ना। तो बस वही यहाँ क्यों ना हम यूज़ कर ले। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अगर मैं एस से ऊपर मल्टीप्लाई करूँगी तो एस से मुझे नीचे भी मल्टीप्लाई करना होगा। डन। अब इस S into S minus A into S minus B into S minus C की वैल्यू मैं क्या लिख सकती हूँ, क्या लिख सकती हूँ, डेल्टा स्क्वायर, बिल्कुल। तो चलो लिख डालो फोर आर, यहाँ पे मैं डेल्टा स्क्वायर लिखूंगी और यहाँ S into A B C लिखूंगी। अब देखो यहाँ जो ये फोर आर है, दिस आर और ए बी सी में और इस डेल्टा में क्या हमारे पास कोई रिलेशन था? बिल्कुल था। Do you remember R equals to हम क्या लिखते थे? हम यहाँ पे लिखते थे A B C by four delta. Do you remember that? तो क्यों ना उसे यूज़ किया जाए। इसका मतलब अगर मैं फोर ए यहाँ से देख लो, अगर मैं इसे कन्वर्ट करूँ तो four R upon A B C की जगह पे मैं डेल्टा लिख सकती हूँ। बिल्कुल, you can see four R upon A B C कर दिया तो one upon delta, it is not delta, it is one upon delta, correct. यही वैल्यू आ रही है ना? यस। सो क्यों ना मैं four R upon A B C की वैल्यू वन अपॉन डेल्टा लिख दूँ, तो यहाँ क्या बनेगा, डेल्टा स्क्वायर अपॉन एस तो है ही इंटू डेल्टा, करेक्ट। अब ये डेल्टा एंड डेल्टा कैंसिल होके हमें क्या दे रहा है, डेल्टा अपॉन एस। और हमें अच्छे से याद है, अभी अभी किया है, delta upon S is equal to nothing but R होता है या नहीं? यस। तो देख लो R equals to this whole thing, we have got it, clear, understood. तो कैसे इस प्रॉपर्टीज़ को हम यहाँ प्रूव भी कर सकते हैं और उसको ज़रूरत के लिए हम याद कर सकते हैं। तो याद रखना स्मॉल आर कैपिटल आर में जो रिलेशन है this is very very important और आपको ये बिल्कुल याद कर लेना है। फोर आर याद कर लेना जो कि है सर्कम रेडियस और ये है अपना इन रेडियस और यहाँ है sine A by two into sine B by two into sine C by two. तो कभी अगर आपको कॉस के फॉर्म में दिया हो या तो टेन के फॉर्म में दिया हो तो बस ये ध्यान रखना कि हमें वहाँ पे हमेशा ही एस वाला जो फंडा है, डेल्टा वाला जो फंडा है, डेल्टा वाला जो फॉर्मूला है उसे यूज़ करना है, then it will be super easy to calculate the value.
क्लियर? तो चलो अब आगे देखते हैं इन पे ढेर सारे क्वेश्चंस। और ये रहा अपना क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। देख लो यहाँ पे क्या है हमारे पास। इन अ ट्राइंगल ए की वैल्यू गिवन है, बी की वैल्यू गिवन है, सी की वैल्यू गिवन है, then you have to find small R. है नहीं इजी? अगर ये नहीं पढ़े होगे प्रॉपर्टीज तो फिर तो बहुत ही मुश्किल लगेगा कैसे निकालना है, क्या करना है, बिकॉज कहीं पे भी नहीं बोला गया है that it is right angle triangle. अगर राइट एंगल ट्रायंगल होता तो आराम से बता देते। तो इस केस में आपको सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ पे हमारे पास एक सिंपल सी प्रॉपर्टी आई थी R equals to delta upon S, correct. तो क्यों ना उसे यूज़ किया जाए। और एस की वैल्यू हमें पता है कि क्या होती है, A plus B plus C by two. निकाल लो वैल्यू, बता दो कितनी आ रही है। A plus B that means ten plus ten twenty, twenty seven और फिर थर्टी सेवन, थर्टी सेवन और फिर फाइव कितना हो जा रहा है फोर्टी टू। तो forty two upon two that is nothing but twenty one, correct. तो एस की वैल्यू हमने ट्वेंटी वन निकाल ली। अब आप मुझे बताओ कि डेल्टा की वैल्यू कितनी होती है। डेल्टा की वैल्यू भी आपको पता है, this is nothing but square root of S into S minus A होता है, इंटू एस माइनस बी होता है, इंटू एस माइनस सी होता है, करेक्ट। यही होती है ना वैल्यू। अब यहाँ से भी आप निकाल सकते हो, तो चलो मैं उसे यहीं पे निकाल लूँगी। So from here R equals to square root of मैं क्या लिख सकती हूँ, एस की वैल्यू है ट्वेंटी वन, ठीक है, twenty one into twenty one minus thirteen करोगे तो कितनी आ जाएगी, ये हो जाएगी वैल्यू आपके पास एट, करेक्ट, ठीक है, ओके फाइन। अब उसके बाद यहाँ पे multiplied by S minus B करोगे तो फोर्टीन है, दैट मीन्स सेवन, ठीक है, एंड देन फिर एस माइनस सी करोगे तो कितना आ जा रहा है सिक्स, करेक्ट, ठीक है, डन। एंड डिवाइड बाय ये है अपना ट्वेंटी वन। आप देखो ऐसे केसेस में ज़रूरत नहीं है आपको कि सबको मल्टीप्लाई करके फिर सॉल्व करो, फिर उसका स्क्वायर रूट लो, that will be too complicated. क्या करो, ट्राई करो कि यहाँ जो ट्वेंटी वन दिख रहा है और यहाँ पे भी ट्वेंटी वन दिख रहा है, क्या ये कैंसिल हो सकता है? तो यू कैन सी कि सेवन है यहाँ, ठीक है, सेवन इंटू थ्री ही करने पे हमें ट्वेंटी वन मिलेगा और थ्री हमें दिख रहा है कि यहाँ से हम आराम से ले सकते हैं, तो क्यों ना मैं इसे लिख दूँ ट्वेंटी वन इंटू ट्वेंटी वन, कहाँ से लिया, seven into three, that means यहाँ क्या बचा टू, एट इंटू टू कितना होता है सिक्सटीन। कैन आई राइट दिस? दोनों में कोई मतलब नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं है। अब ट्वेंटी वन और ट्वेंटी वन को मैं आराम से कैंसिल करा सकती हूँ, स्क्वायर रूट से निकलेगा तो वही बनेगा। अब स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटीन आप सबको पता है कि क्या होता है, फोर। तो समझ में आया कैलकुलेशन को कैसे ईजी किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें ना एकदम दिमाग में बिठा लिया करो, ये सब कोई याद नहीं कराएगा आपको, ये जितना आप सॉल्व करोगे ना अपने आप ही वो दिमाग में आती जाती चीज़ें हैं कि कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं, कम स्टेप में हम सॉल्व कर सकते हैं और अपने कैलकुलेशन को बहुत मिनिमाइज़ किया जा सकता है, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन है, you can see option A is the correct answer. Done. देखिए अगला क्वेश्चन, तो चलो एक अगला क्वेश्चन देखते हैं। और यहाँ क्या है हमारे पास, We can see in an equilateral triangle, equilateral triangle का मतलब 60 60 60, ये समझ में आ गया हर एक एंगल, ठीक है। The in radius and the circum radius are connected by, अच्छा तो यहाँ क्या बोला गया है कि स्मॉल आर और कैपिटल आर में क्या रिलेशन है, कब, जबकि अपने पास है इक्विलैटरल ट्रायंगल। तो सबसे मैजिकल बात तो हमें बता दी गई है और हमें रिलेशन तो अच्छे से पता है कि स्मॉल आर और कैपिटल आर में रिलेशन जो होता है वो क्या होता है, four into R into sine A by two. याद है ना, अभी अभी किया था अच्छे से प्रूव, तो साइन बी बाई टू। इसलिए मैं बोलती हूँ कि प्रूव अगर एक बार खुद से करोगे ना, एज यू कैन सी कि अभी आपके पास बहुत सारा टाइम है, ठीक है, तो स्टार्टिंग से अगर तैयारी कर रहे हो तो ऐसे करो कि बाद में फिर वापस मुड़ के ना देखना ना पड़े, सोचना ना पड़े कि ये अच्छे से पढ़ लेते तो अच्छा होता। अभी से अच्छे से पढ़ो, एकदम ध्यान से पढ़ो, तो अगर खुद से प्रूव करोगे तो फॉर्मूले अपने आप ही दिमाग में सेट हो जाएंगे, ठीक है। तो sine B by two into क्या होता था, sine C by two. As यहाँ पे अपना A equals to B equals to C equals to sixty degree है, तो A by two, B by two, C by two कितनी हो गई, thirty degree. And you know the value कि थर्टी डिग्री पे साइन देता है one by two, so one by two into one by two into one by two value हो गई है। आराम से ये टू टू कैंसिल हो गया यहाँ से और बचा आर बाई टू। और हमें क्या ये क्या चाहिए था, हमें रिलेशन चाहिए था small R and capital R में, जो कि हमने निकाल लिया है। So this B is the correct answer. और इस रिलेशन को आप ध्यान रखना कि इक्विलैटरल ट्रायंगल में small R and capital R का जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, दिस इज द रिलेशन. तो कैसे भी याद कर लो, टू आर इक्वल्स टू, आप यहाँ से ऐसे भी याद सक-, कर सकते हो कि कैपिटल आर है तो बड़ा है तो टू इंटू स्मॉल आर होगा, ऐसे भी याद रख सकते हो। तो ये रिलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये याद कर लेना। This is the question, but you can use this property जब भी इक्विलैटरल ट्रायंगल आएगा। तो ये सारे स्टेप आपके क्या हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे इन दैट केस, ठीक है। तो चलो चलते हैं इसके आगे। और अब देखो, अब अपने पास कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट सा आया है, length of median and angle bisector. तो यहाँ पे इसको बस आपको ध्यान में रखना है that this is the formula for length of median from the vertex A क्या है, और यहाँ याद रखना है length of angle bisector from the vertex A वो क्या होता है। मैं तरीका भी बताऊंगी कि कैसे सॉल्व करना, कैसे इसको याद रखना है, और इस पर बस क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे पहले जैसे आपके पास मीडियन वर्ड आ रहा है, दिमाग में तो आ ही गया होगा, यस हमने पढ़ा हुआ है ऑलरेडी इसे। मीडियन जो है क्या करता है, यहाँ पे इसे बाइसेक्ट करता है, करेक्ट। दैट मीन जो सामने वाली साइड होती है, वो जिस वर्टेक्स से वो खींची जाती है मीडियन, वो इस ट्रायंगल को क्या करता है, दो इक्वल हिस्सों में डिवाइड करता है, वो है इसका मीडियन, करेक्ट। तो यहाँ पे ये जो साइड्स है वो भी इक्वल हो गई।
डन। अब ये जो लेंथ है of median from the vertex A, that means इस ए, अगर इस पॉइंट को लेट अस अज्यूम मैं डी बोल दूं, तो इस ए डी का जो लेंथ है उसे निकालने का एक सिंपल सा फॉर्मूला है और यहाँ ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस आपको याद कर लेना है, is nothing but half of square root of two B square plus two C square. जो भी वर्टेक्स से खींची गई है उसे छोड़ के जो दोनों हैं उसे ले लो स्क्वायर के फॉर्म में, तो two B square plus two C square और माइनस जिसे हमने लिया था उसे कर दो ए स्क्वायर, और यहाँ वन बाई टू तो ऑलरेडी था। क्लियर? डन। तो ऐसे बस इसको याद कर लेना। लेट अस अज्यूम मैं अगर इसे बोलूँ कि फॉर वर्टेक्स सी के लिए, ठीक है, वर्टेक्स सी के लिए अगर मुझे बनाना है तो मैं क्या लिखूंगी, देख लो आराम से आप ऐसे कोरिलेट कर सकते हो कि कैसे हम फॉर्मूले को याद रखते हैं। तो जो यहाँ नहीं है उसे छोड़कर, तो हाफ स्क्वायर रूट ऑफ हम क्या लिखेंगे, two A square plus two B square minus C square, that's all, done हो गया ये, करेक्ट, अंडरस्टूड। तो याद करना बिल्कुल ही टफ नहीं है, एक बार माइंड में बस बिठा लेनी है चीज़ें और लिखना है, खुद से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। अब चलते हैं दूसरे वाले फॉर्मूले पे। यहाँ हमें निकालना है length of angle bisector. Angle bisector का मतलब समझ ही रहे हो, that means this angle should be equals to this angle, that's all. तो यहाँ पे जब भी हम Angle Bisector की लेंथ निकालते हैं, जिस भी वर्टेक्स से निकाल रहे हैं, तो उसे कैसे याद रखेंगे, अगर वर्टेक्स ए से हम निकाल रहे हैं तो यहाँ पे याद रखना स्क्वायरिंग नहीं होगी, स्क्वायर रूट नहीं होगा, क्या होगा, two B C into cos A by two. कैसे याद रहेगा, देखो जो वर्टेक्स है उसे छोड़कर, तो that means two B C किया, okay, and then into cos जो एंगल है उसे लिया है, जैसे यहाँ लिया था हमने ए स्क्वायर, ठीक है, तो वहाँ पे ले लो cos A by two upon B plus C. तो लेट अस अज्यूम अगर मैं बोलूँ कि वर्टेक्स सी के यहाँ पे चलो बी के लिए लिखते हैं, ठीक है, तो वर्टेक्स बी के लिए हमारा जो लेंथ होगा Angle Bisector का वो हम क्या लिख सकते हैं, बी है तो इसे छोड़कर that means two C A into cos क्या लिखेंगे, जो एंगल है यहाँ that means B, जो वर्टेक्स है that means B by two upon this C plus A. So this will be the length of the bisector. Clear, angle bisector, understood. तो ये बस आप याद कर लो क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं, लेकिन फिर भी ये अगर फॉर्मूला याद है ना तो आप देखोगे कि इन केस क्वेश्चन आ जाता है, कभी कभी पूछा गया है तो इन केस कभी भी क्वेश्चन कहीं से भी आ जाता है किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, then you can directly use this and just find out the answer. ठीक है, तो चलो इसके आगे कुछ और भी अच्छी सी प्रॉपर्टीज देखें। अब ये रहा अपने पास Angle of Regular Polygon. तो जनरली ये वाले जो कॉन्सेप्ट है ना ये आपने पहले पढ़ लिया है, बट फिर भी मैं जैसे कि आप तैयारी कर रहे हो जेई के लिए, अपने एडवांस के लिए और फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, तो ये सारे जो फॉर्मूले हैं ना इकट्ठे अगर एक जगह होते हैं तो हमारे दिमाग में हमेशा ही रहती है चीज़ें और इनको यूज़ करके ना क्वेश्चंस में आते हैं ऐसे क्वेश्चन। ठीक है, तो जो लास्ट में आपने देखा उनके फॉर्मूले और ये सारे फॉर्मूले, इसको बस आप दिमाग में बिठा लो और याद कर लो कि भाई ऐसा ही होता है। तो क्या है, कोई भी अपना जो रेगुलर पॉलीगॉन होता है ना, रेगुलर पॉलीगॉन का मतलब क्या होता है, एक होता है नॉर्मल पॉलीगॉन अगर बोला तो that is totally different from regular polygon. Regular polygon का मतलब है कि जितने भी साइड्स होंगे उस पॉलीगॉन में, पॉली मतलब मतलब मल्टीपल, राइट, तो जितने भी साइड्स होंगे उन सब का जो लेंथ होगा that will be equal, और उसके साथ साथ जो इंटीरियर एंगल होंगे वो भी होंगे इक्वल। जैसे कि आप देख सकते हो आपके पास एग्जाम्पल दिख रहा है हेक्सागोन का है, तो ये जो है एक रेगुलर हेक्सागोन है, ये नॉर्मल हेक्सागोन नहीं है, रेगुलर हेक्सागोन। रेगुलर का मतलब ये वाली जो साइड है this is equal to this side, this is equal to this side, of course six side होंगे तो सारे ही साइड जो है इक्वल है, और जितनी भी अपने यहाँ पे इंटीरियर एंगल है, ठीक है, this is the interior angle, one interior angle, this is another interior angle, this is another interior angle, this is that means यहाँ पे भी कितने एंगल होंगे, सिक्स होंगे। तो इन सब जो एंगल की वैल्यू होगी वो इक्वल होगी, साइड भी इक्वल होगा और एंगल भी इक्वल होगा। This is your regular polygon, ठीक है। तो यहाँ मैंने हेक्सागोन लिया है, but you can take any shape, clear, ठीक है। अब इसमें जो भी इंटीरियर एंगल के लिए जो फॉर्मूला है for a regular polygon of N side, यहाँ पे सिक्स साइड है, अगर एन साइड के लिए हम लेते हैं तो क्या होता है, सिंपल सा फंडा है, इसको याद कर लो अच्छे से, हर एक प्रॉपर्टी हर एक शेप के लिए ये वैलिड है अगर हम रेगुलर ले रहे हैं पॉलीगॉन तो। Two n minus four upon n into pi by two, that is done. अब देख लो यहाँ पे एग्जाम्पल फिट करके, अगर हेक्सागोन लिया है, सिक्स साइड है, तो क्या हो जाएगा, two into six minus four by n, that is nothing but six, and then into nothing but ninety degree बोल लो या पाई बाई टू, कितना हो जाएगा, six into two twelve minus four कितना हो जाता है आपके पास एट, तो eight upon six into pi by two. तो कायदे से अगर मैं देखूँ तो this is three, this is four time, तो अपने पास वैल्यू कितनी आ गई है यहाँ पे फोर पाई बाय सिक्स। तो ये कितना हो गया, अगर आप ऐसे सोचो this is nothing but three ना, तो this is pi by two pi by three, correct, this is two pi by three. तो टू पाई बाय थ्री कितनी होती है, one twenty degree, and you know कि हेक्सागोन में अपनी एंगल कितनी होती है, वन ट्वेंटी डिग्री। कैसे, यहाँ पे आप प्रूव भी कर लो, देख लो फटाफट से कि अगर मैं यहाँ बोलूँ कि कैसे हमारे पास वन ट्वेंटी डिग्री आ रही है ये पूरी की पूरी इंटीरियर एंगल, तो देखो ये जो हेक्सागोन है कैसे बनता है, अपने पास अगर ये साइड इक्वल है और यहाँ इसका एक सेंटर है तो ये वाली साइड, ये वाली साइड और ये वाली साइड तीनों ही इक्वल है। दैट मीन्स यहाँ पे अपने पास ये हेक्सागोन जो मौजूद हुआ है वो कहाँ से आया है, अपने पास सिक्स इस तरह के इक्विलैटरल ट्रायंगल के कॉम्बिनेशन से बना है। तो ये भी एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, ये भी एक इक्विलैटरल ट्रायंगल है, ये भी, ये भी, ये भी और ये भी। तो सिक्स इक्विलैटरल ट्रायंगल जब मिलते हैं तो हेक्सागोन बनता है। तो ऑफकोर्स इसकी जो ये एंगल है वो कितनी है, सिक्सटी डिग्री, ये भी है अपनी सिक्सटी डिग्री, ठीक है, और ये भी है सिक्सटी डिग्री। तो you know कि जब हम सिक्सटी डिग्री बोलते हैं तो किसी भी पॉइंट के चारों तरफ जो स-, अपने पास सर्कल बनता है वो एंगल कितना बनाता है, थ्री सिक्सटी डिग्री। तो यू कैन सी आराम से that this is sixty, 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 sixty and sixty, तो six time sixty, three sixty degree वैसे भी सही आ रहा है। और यहाँ पे जैसे ये सिक्सटी करोगे, इधर भी ये सिक्सटी डिग्री है, तो sixty plus sixty is nothing but one twenty degree, you have got this. Clear है?
अंडरस्टूड? तो सारी चीज़ें जो बचपन में पढ़ते आए हो ना, सब एक दूसरे से रिलेटेड होता है। ओनली द थिंग इज कि आपको उन सबको ना अपने दिमाग में ऐसे लिंक के जैसे बना के रखना है। तो देख सकते हो ये फॉर्मूला आराम से याद कर लो, कहीं भी कहाँ पे भी लगे, जिस भी जगह पे लगे, किसी भी मतलब कोई भी ऐसा नहीं कि ट्रिग्नोमेट्री में ही यहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं, किसी भी जगह पे आ जाए, you can use it directly, ठीक है। और आप देखो अब हम आ चुके हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं, ठीक है। क्या है circumcentre of a right angle triangle, और दिस राइट एंगल ट्रायंगल का मैंने शॉर्ट नाम ले लिया है रैट। तो रैट को गलती से भी चूहा मत समझ लेना, ठीक है, ओके। तो अब क्या है हमारे पास, सबसे पहले तो ये पिक्चर देख लो। हमारे पास जो पिक्चर है, लेट अस अज्यूम मैं उसका नाम दे रही हूँ ए बी एंड सी, ठीक है। तो ये जो ए बी सी है, क्या देख के समझ में आ रहा है that it is a right angle triangle. तो राइट एंगल ट्रायंगल में जो हाइपोटेन्यूज है उसका जो मिड पॉइंट होता है, लेट अस अज्यूम इसको मैंने ओ मान लिया, ठीक है। तो ये जो मिड पॉइंट है ना, इसके लिए एक बहुत ही मैजिकल सी बात है, एक बड़ा सा अच्छा सा इसके पास फीचर है। वो क्या है, वो कहता है कि I am equidistance from all the vertex. इसका मतलब इस हाइपोटेन्यूज के जो सेंटर में पॉइंट है ओ, इसका जो डिस्टेंस है हर एक vertex of this triangle, right angle triangle से इक्वल डिस्टेंस पे है। तो O A equals to O B equals to O C होता है। क्लियर? वही है अपना point number one, that mid point of the hypotenuse of a right angle triangle is equidistance from all the vertices. Done, ठीक है। अब दूसरी बात, अगर मैं सोचूं, ये अगर मैं बात बताई हूँ आपको कि ओ से ये क्या है, इक्वली डिस्टेंस पे है वर्टेक्स से, तो सोचो कि अगर मैं ओ को एज अ सेंटर मान के एक सर्कल ड्रॉ करना चाहूँ, ठीक है, ओ सेंटर है, मुझे रेडियस पता चल चुका है कि अगर मतलब ये मान लूँ कि मैं ये आर है, ये भी आर है, ये भी आर है, तो ऑफकोर्स हमें दिख रहा है कि तीन पॉइंट है, आराम से मैं सर्कल बना सकती हूँ। तो अगर मैं एक सर्कल बनाऊँ तो ऑफकोर्स वो कुछ इस तरह का दिखेगा, दिखेगा ना। और ये मुझे बताओ कि जब किसी सर्कल के अंदर में अपना ट्रायंगल होता था और उसके वर्टेक्स से जो डिस्टेंस होता था वो अपने रेडियस के बराबर होता था, तो उसे हम क्या बोलते थे, ऑफकोर्स सर्कम सर्कल बोलते थे, राइट। तो ये जो सर्कम सर्कल है ना, इसका ही सेंटर है ये ओ। इसका मतलब यहाँ से हमें क्या समझ में आया, that mid point of the hypotenuse of a right angle triangle is nothing but the circumcentre of this triangle. Got this idea? That means अब अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ से इस पॉइंट से मैं परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करना चाहूँ तो बिल्कुल पॉसिबल है। Got it? तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो सेंटर है, सर्कम सर्कल का जो सेंटर है वो सिर्फ ट्रायंगल के अंदर ही हो सकता है, इस ट्रायंगल के बाहर भी हो सकता है, किसी साइड पर भी हो सकता है। दैट मीन्स अगर मैं अब यहाँ बोलूँ कि perpendicular bisector of this line A B और इस लाइन अपने BC का इस पॉइंट पे मिल रहा है, that means point of intersection है ये, तो इसमें कोई गलती नहीं होगी, because you know the funda behind circum circle कि वो क्या होता है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का, that means this line this line equal, और यहाँ पे लेट अस इसको क्रॉस से मैं दिखा रही हूँ, ये दोनों इक्वल हैं, तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर का जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट होता है वही होता है अपना सेंटर, करेक्ट। और यहाँ से भी देख सकते हो वो प्रॉपर्टी बिल्कुल वैलिड है। Got this, understood the idea. तो हमेशा ध्यान रखना, कोई भी राइट एंगल ट्रायंगल आप ले लो, उसका जो हाइपोटेन्यूज है, उसका जो मिड पॉइंट होगा वो इक्विडिस्टेंस होगा हर एक वर्टेक्स के, और जब हम वहां से एक सर्कल ड्रॉ करते हैं उसको सेंटर अज्यूम करके विद द रेडियस सेम, तो हम क्या बोलते हैं, ये कुछ नहीं बल्कि सर्कम सर्कल है। तो यहाँ पे ये प्रॉपर्टीज़ आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, और जैसे ये वाली चीज़ें आई अपने पास तो आप समझ ही चुके होंगे कि आर के साथ जो भी हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी उस ट्रायंगल को लेकर वो सब कुछ वैलिड होगा और हर जगह हम यूज़ कर सकते हैं। डन। और अब हम आ चुके हैं अपने Height and Distance की तरफ, ठीक है। तो ऑलरेडी आपने बचपन में इसके कॉन्सेप्ट पढ़ लिए हैं, तो बस थोड़ा सा मैं एक बार ओवरव्यू दे देती हूँ। तो क्या है, देख सकते हो एक छोटी सी बच्ची है बेचारी, वो देख रही है कि उसका भाई यहाँ पे इस बिल्डिंग के छत पे चढ़ गया है। अब इसको भी टेंशन हो रही है, उसे भी टेंशन हो रहा है। वहाँ पे वो सोच रहा है मैं बहन के पास कैसे आऊँगा, ये सोच रही है अपने भाई के पास कैसे जाऊँ, ओके, और कैसे उसे नीचे बुलाऊँ। तो ये जो घबराहट में ऊपर की तरफ देख रही है ना, इसी एंगल को हम बोलते हैं angle of elevation. That means ने अपना सर ऊपर किया और फिर देखा, that's why this is your angle of elevation, ठीक है। कैसे बनाते हैं, आई का जो भी अपना लेवल होता है उसे हम बोल देते हैं अपना ये हॉरिजॉन्टल लाइन बन गया है। अब इस हॉरिजॉन्टल लाइन से जिस भी डायरेक्शन में वो देख रही है, so that will be your angle of elevation. तो चलो इसके हिसाब से मैं बना देती हूँ। डन, समझ में आई बात। चलो अब ये जो बच्चा देख रहा है नीचे की तरफ, तो यहाँ पे इसके आई के लेवल में जो एक लाइन बनी है horizontal, that is the line of horizontal, ठीक है, लाइन ऑफ हॉरिजॉन बोल सकते हो या हॉरिजॉन्टल लाइन बोल सकते हो। और ये जिस भी डायरेक्शन में नीचे देख रहा है और ये जो एंगल बना रहा है उसे ही हम बोलते हैं एंगल ऑफ डिप्रेशन, ठीक है, अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट। और ये जो अपना डायरेक्शन है, जिस डायरेक्शन में दोनों ही बच्चे एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं, उसे हम बोलते हैं line of sight. Got it, understood. तो ये line of sight, angle of depression and angle of elevation are very important, और इसी पे मेनली कायदे से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो एकदम ध्यान से इन सबको समझ लो। ये ध्यान रखना कि यहाँ पे जो मेन ट्रिक होता है वो क्वेश्चन जब कराऊंगी तो अच्छे से समझ में आएगा कि जिस लेवल पे बच्चा खड़ा होता है, कोई भी इंसान खड़ा होता है, जिस लेवल पे कुछ भी कोई भी ऑब्जेक्ट है, उस लेवल को हमें ध्यान में रखना होता है, उसकी हाइट को, दैट मीन्स हॉरिजॉन्टल लाइन को देखना होता है, एंगल ऑफ एलिवेशन को देखना होता है, एंगल ऑफ डिप्रेशन को देखना होता है, और उसके हिसाब से हमें चीज़ें कैलकुलेट करनी होती हैं, ठीक है। और इस Height and Distance में जो मेन मुद्दा है ना, वो होता है आपके ड्राइंग के ऊपर। तो drawing is very very important. आप अगर क्वेश्चन को ड्रॉ कर लेते हो प्रॉपरली, देन आधा क्वेश्चन आपका ऐसे ही सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो चलो एक और अच्छी सी प्रॉपर्टी देखते हैं जो कि हमेशा यूज़ में आती है। कुछ कुछ जगहों पे हमने देखा है कि वो आती है यूज़ में, जैसे कि एक है अपना M-N Theorem, ठीक है, तो ये Height and Distance के अंदर ही है M-N Theorem. इसके लिए भी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, बस इस पिक्चर को याद रखो और इस फॉर्मूले को याद रखो, योर वर्क इज डन। ठीक है, अब देखो क्या है, कोई भी एक ट्रायंगल हमने बना लिया ए बी सी। अब यहाँ पे ये जो लाइन है ए डी, वो इस बी सी लाइन को एम इंटू एन, एम और एन के रेशियो में डिवाइड कर रही है। ठीक है, that means B D is here M के रेशियो में और डी सी जो है यहाँ एन के रेशियो में है। ठीक है, तो अगर ये ऐसा डिवाइड करती है और ये जो लाइन ए डी है एक एंगल थीटा बना रही है यहाँ पे, डन, और ये जो एंगल है दैट मीन्स ये जो यहाँ ए डी लाइन बनी है इस एंगल ए को अल्फा और बीटा के फॉर्म में कन्वर्ट करी है, दैट मीन्स यहाँ पे angle A is equal to nothing but alpha plus beta है। अगर इस तरह से यहाँ सेपरेट हो रहा है, दोनों डिवाइड हो रहा है, तो अपने पास जो फॉर्मूला है M-N Theorem से वो क्या कहता है, that M plus N, that means सबसे पहले तो एम प्लस एन कर दो, ठीक है, इंटू कॉट थीटा, जो यहाँ एंगल बनी है उसे ले लो। तो m plus n into cot theta अगर हम करते हैं तो that can be written as, दो तरीका है लिखने का, देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पे भी इक्वल है, यहाँ पे भी इक्वल है, तो ये दोनों ही प्रॉपर्टी आप याद करके रख लेना, this will be helpful for you. Done. क्या होता है, पहला m जब लिया दैट मीन्स ये वाली वैल्यू, जब m लिया तो इसके सामने कौन सा एंगल है, अल्फा, ठीक है, तो m के साथ कॉट अल्फा आया है, माइनस एन के साथ क्या आएगा, cot beta, that's all, done. याद कर लिया, बहुत ही सिंपल है। क्या करना है, सिंपल याद रखो, जब m प्लस एन कर रहे हैं उसके साथ हमने क्या लिखना है, कॉट थीटा, ये कॉट के साथ डील करता है तो कॉट थीटा लिखा। अब यहाँ पे क्या लिखेंगे हम, m के साथ क्या आता है अपना अल्फा, तो that's why m cot alpha लिख दो, माइनस एन कॉट क्या आता है उसके सामने beta, that's all, your work is done. बस ऐसे ही याद रख लेना है, ठीक है। अब दूसरी एंगल, जिसमें दूसरी प्रॉपर्टी, वो क्या कहती है, जब हमारे पास अल्फा बीटा पता ना हो, क्या पता हो, इस केस में हमारे पास एंगल बी और एंगल सी के बारे में आइडिया है, ठीक है। ऐसा हो सकता है ना कि अल्फा बीटा ना देकर बोल दिया गया है भाई बी एंड सी गिवन है, ओके, तब क्या करेंगे, m plus n into cot theta की वैल्यू अब हम निकालेंगे, एन को पहले रखेंगे, यहाँ याद रखना कि सामने सामने की वैल्यू नहीं गिवन है तो हम क्या कर रहे हैं, उल्टी वैल्यू लेंगे, दैट मीन्स एन के साथ आ जाएगा कॉट बी, जैसे इसके अपोजिट वाली एंगल, एम के साथ आ जाएगा कॉट सी, उसके अपोजिट वाली एंगल, क्लियर, अंडरस्टूड। और माइनस साइन यहाँ पे भी सेम रहता है, तो n cot B minus m cot C, जैसे ही क्या आपके पास रिजल्ट आ गया है m plus n into cot theta, done, clear. तो ये प्रॉपर्टी बिल्कुल दिमाग में बिठा लो, याद कर लो, कुछ कुछ चीज़ें आपको याद करनी ही पड़ेंगी, कोई ऑप्शन नहीं है, बट याद करने का एक सिंपल फंडा बन जाता है, एक तरीका बन जाता है, किस तरह से स्टोरी बना के, किस तरह से आप सोच के याद करते हो, उससे आपका बहुत हेल्प हो जाता है, ठीक है। तो आप चलते हैं इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। और ये देखो Height and Distance का क्वेश्चन है, आया हुआ है JEE Main 2017 में, तो बिल्कुल ध्यान से देखना क्या है। Let a vertical tower A B, ठीक है, दैट मीन्स एक वर्टिकल टावर ए बी है, तो सबसे पहले तो चलो टावर बना लें।
ए बी है, okay fine. Have its end A on the level ground. अच्छा, मतलब ये बोल दिया गया है कि ए हमें नीचे लिखना है और बी ऊपर लिखना है, डन, ठीक है। लेवल ग्राउंड पे है ए, ठीक है। Let C be the mid point of A B, okay that means C अगर मान लो कि इसका मिड पॉइंट है, done. And P be a point on the ground, that means हमने यहाँ पे मिड पॉइंट तो बना लिया सी को। अब यहाँ क्या बोला गया है, P be a point on the ground such that A P equals to two A B. अच्छा, ये जो ए बी है इसका two times, so let us assume ये है अपना टू टाइम्स, ठीक है ना। तो ये पॉइंट बन गया पी, फाइन। अब क्या बोला गया है, if angle B P C equals to beta, B P C, अच्छा that means this is the angle, let us assume ये पॉइंट था, वो पॉइंट नहीं था, और ये एंगल है सी, ठीक है। That means ये जो एंगल है ये बोला गया है नथिंग बट बीटा है, done. Then tan beta is equal to what? अच्छा, तो आपको यहाँ पे इस tan beta की वैल्यू बतानी है, गॉट इट। तो यहाँ सबसे पहले तो ये समझो कि वैल्यू क्या गिवन है, ये ए पी की जो वैल्यू है two times this A B है और ये इसका मिड पॉइंट है। तो let us assume अगर मैं इस पूरे को अज्यूम कर ले रही हूँ एक्स, तो ये हो गया अपना एक्स बाई टू, ये हो गया अपना एक्स बाई टू और ये क्या हो गया है टू एक्स, करेक्ट। ये सारी चीज़ें हमें पता है। अब देखो कि आपको बोला गया है टैन बीटा बताने, बट वो तो हमें कोई फॉर्मूला आता ही नहीं है वैसा वाला बताने को। हमें टैन बीटा आता था बताना कब, जबकि राइट एंगल ट्रायंगल होता था। तो किसने रोका है, यूज़ करो उसे। राइट एंगल ट्रायंगल जो है अपने पास, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल है ना, है बिल्कुल। और अगर मैं मान लो कि यहाँ पे अज्यूम कर लूँ कि ये जो पूरी की पूरी एंगल है, let us assume अगर मैं इसे भी अज्यूम कर लूँ, चलो मैं पूरे को अज्यूम कर लेती हूँ that this angle is your alpha, ठीक है, done, I can do this. तो अगर ये पूरी की पूरी वैल्यू अल्फा है तो अब मुझे बताओ कि मैं अगर आपको बोलूँ टैन अल्फा लिखने के लिए तो आप नहीं लिख सकते? बिल्कुल लिख सकते हो, बोलोगे P by B, and P by B का मतलब ही आपको पता है यहाँ पे क्या है, x by two plus x by two that is nothing but x upon हम लिख सकते हैं two B two x that means one by two. तो हमने टैन अल्फा की वैल्यू निकाल ली है, ठीक है, उससे कोई फ़ायदा हुआ या नहीं। अब देखो यहाँ अल्फा पता है तो, और ये बीटा अगर है तो ऑफकोर्स मैं अगर इस एंगल के बारे में आपसे पूछूँ तो सब बोलोगे ना अल्फा माइनस बीटा है, बोलोगे या नहीं? यस। तो अब अगर मैं सोचूं कि बोलूं आपको कि टैन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू बताओ तो क्या होगी, फिर से हमें राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है जहाँ पे ए सी अपॉन हम लिख सकते हैं ए पी, लिख सकते हैं ना। तो जैसे ही ए सी अपॉन ए पी लिखोगे तो x by two upon two x आ जाएगा, और यहाँ से हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है देख लो, this will be cancel, that means one upon four. तो हमने यहाँ से टैन अल्फा माइनस बीटा भी निकाल लिया है। अब हमें बस टैन बीटा चाहिए। क्या आप कोई फॉर्मूला नहीं लगा सकते ट्रिग्नोमेट्री का? What we have, we have that tan alpha minus beta is nothing but tan A minus B का formula, tan A minus tan B that is tan alpha minus tan beta, ठीक है, डिवाइड बाई क्या करते थे, one plus tan alpha into tan beta करते थे। निकालना क्या है, टैन बीटा, तो निकाल लो यहाँ से, किसने रोका है, यहाँ पे टैन अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू रख दो वन बाई फोर, यहाँ पे अल्फा की वैल्यू कितनी थी, वन बाई टू, ठीक है, माइनस टैन बीटा जो कि हमें चाहिए अपॉन वन प्लस यहाँ पे भी कितनी हो जाएगी, अल्फा की वैल्यू हमने निकाली है one by two, so tan beta by two. Solve करो, निकाल लो value. So what value you are getting, one by four plus tan beta, okay, divided by क्या हो जाएगा, four into two eight, and then यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, equals to one by two है माइनस ऑफ टैन बीटा है, ठीक, बस हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया। अब यहाँ से अगर सारे टैन बीटा वाले टर्म को एक साइड लेके आ जाओ तो one by eight plus one कितना हो जाएगा, eight plus one nine by eight, correct. तो यहाँ से आ गया है tan of beta into nine by eight and that will be equals to one by two minus one by four कितना हो जाता है, this is, uh, one by four only, correct. अब देखो फोर एंड टू कैंसिल हो गया, so from here what you have got, tan beta की वैल्यू आ गई है अपने पास two upon nine. So this is the answer. अब देख लो कौन सा ऑप्शन है, so that will be the correct option. So you can see पहला ही ऑप्शन भाई करेक्ट दे दिया गया है। तो चलो पहला ऑप्शन जो है that is two by nine is your correct answer, और ये क्वेश्चन आपने सॉल्व कर लिया। देखा ना, कुछ नहीं था यहाँ पे भी, अगर आप देखो तो बस एंगल ऑफ एलिवेशन के ऊपर ही सारा कहानी था, बस खत्म, डन। चलो एक देखते हैं अच्छा सा, एक बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन, और ये रहा अपना Height and Distance का लास्ट क्वेश्चन, और इसके साथ ही अपनी पूरी ट्रिग्नोमेट्री की कॉन्सेप्ट हो जाएगी यहाँ पे ओवर। तो देखो क्या है यहाँ, यहाँ क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आया हुआ है JEE Main में 2020 में, तो एकदम ध्यान से अच्छे से देखना। द एंगल ऑफ एलिवेशन, जिसके बारे में मैंने बात किया था, मतलब ऊपर की तरफ देखना, ऑफ अ क्लाउड सी, अच्छा ठीक है, from a point P 200 metre above a still lake is 30 degree. तो पहले तो जो एक लाइन पढ़े हो उसको ट्राई करो ड्रॉ करने का। क्या बताया था Height and Distance में, drawing is very very important, ठीक है। That means angle of elevation of a cloud sea from a point P जो कि 200 मीटर एबव है स्टिल लेक। चलो तो मैं अगर सोचूं कि ये लेक बना देती हूँ, डन, तो लेक है मतलब यहाँ पानी होगा, तो पानी चलो ऐसे ऐसे बना दिया, ठीक है ना। ओके, यहाँ पे क्या है, एक पॉइंट है जो कि 200 मीटर ऊपर है, तो ये जो है लेक मतलब पानी वाला जो लेक है वो ये है, और ये जो था ना वो थोड़ा सा ग्राउंड जो है वो ऊपर था, तो ये जो है distance this is nothing but मैं बोल सकती हूँ 200 मीटर, ठीक है, समझ में आई बात। तो ये जो एक पॉइंट है उस पॉइंट का नाम क्या है, पी, फाइन, ओके। अब इस पॉइंट से एक क्लाउड सी है, क्लाउड कैसा दिखता है, ऐसा ही कुछ दिखता है ना, तो let us अज्यूम ये एक क्लाउड है सी, तो वहाँ से जो है एंगल ऑफ एलिवेशन ये कितनी है, 30 डिग्री। बस इतनी कहानी बोली गई है पहले लाइन में, ठीक है, done. Now if the angle of depression, अच्छा डिप्रेशन भी देखना है, of the image C, image C in the lake from the point P is thirty sixty degree. मतलब क्या है, ये एक लेक है, लेक के ऊपर 200, अ, मीटर ऊपर के जो ये ग्राउंड था वहाँ से हमने क्लाउड को देखा तो 30 डिग्री पे दिखा। अब इस क्लाउड का जो हमें देखना है इमेज, वो कहाँ देखना है? ऑफकोर्स लेक में देखना है। तो ये जो लेक है जहाँ पे पानी पानी है, उस पानी में अगर मैं इसका इमेज देखूंगी तो मुझे बताओ कि कितने डिस्टेंस पे दिखेगा। अगर मान लो कि इस सी से इस पॉइंट की जो हाइट है वो कुछ नहीं बल्कि एच है, ठीक है, लेट अस अज्यूम हाइट को मैंने एच मान लिया है, इस एच हाइट पे ये, लेकिन कहाँ से वो 200 जो मीटर है ना, इस पॉइंट, इस लेक से जो एबव है ये 200 मीटर पे, यहाँ पे इसकी से लेके मैंने हाइट मान ली है एच, ठीक है। तो that means ये वाला जगह भी 200 अभी है। अब इसका जो मैं इमेज देखूंगी तो ऑफकोर्स कहाँ दिखेगा हमें, इस लेक में दिखेगा, और कितने हाइट पे दिखेगा, इसका डिस्टेंस क्या दिखेगा, क्या सिर्फ एच दिखेगा? बिल्कुल नहीं, बल्कि क्या दिखना चाहिए, इस एच को तो लेगा ही, साथ ही साथ ये जो डिस्टेंस 200 मीटर है उसे भी लेगा और इस पूरे का इमेज बनाएगा, है या नहीं? Yes, that means whatever will be this distance, whole distance will be here and we will see somewhere cloud को इस तरीके से, करेक्ट। तो ये जो क्लाउड हमें दिखा, अब वो कितने डिस्टेंस पे दिखा, ये एच था, ये अपना 200 मीटर था, that means ये पूरी की पूरी लेंथ कितनी दिखेगी, h plus nothing but 200 metre. Got this idea, understood? तो सारा जो ट्रिक था ना, I can see कि इसी पिक्चर पे ही था कि ये जो इमेज है क्लाउड का वो कहाँ दिखना चाहिए, 200 पे दिखेगा, 200, अ, नीचे दिखेगा या 200 प्लस एच पे दिखेगा, इसी पे पूरा का पूरा फंडा था यहाँ क्वेश्चन को समझने का। डन। अब क्या बोला गया है, अब बोला गया है कि ये जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है of this image C from the point P is 60 degree. That means ये जब ये एंगल बन रही है अपनी डिप्रेशन की वो कितनी है, 60 डिग्री, ठीक है। ये है अपना ग्राउंड, इसका horizontal line. Done. Then PC metres is equal to, इसका मतलब हमें क्या बताना है, पीसी की वैल्यू बतानी है। So this length we have to calculate, correct. That means अब तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, राइट एंगल ट्रायंगल भी है अपने पास, सब कुछ पता है आपको, बस ये हाइपोटेन्यूज बतानी है, करेक्ट। कैसे बताओगे, सबसे पहले तो आप देख लो कि हम यहाँ tan 30 डिग्री बता सकते हैं, तो वहाँ से अगर मैं ये डिस्टेंस पता कर लूँ तो हमारा काम हो जाएगा, है कि नहीं। That means ये वाला डिस्टेंस या तो फिर एच ही पता कर लूँ, कुछ भी पता कर सकती हैं, इस तरह से कर सकते हैं हम लोग इस तरह से। तो अगर मैं लेटेस्ट अज्यूम इसे मैं एक्स मान लूँ तो अपने पास tan 30 डिग्री की वैल्यू कितनी आ जा रही है, देख सकते हो p by B होती है, that means h by x and that will be tan 30 degree is one point root three. That means h और x में हमारे पास एक रिलेशन आ गया है, तो हम क्या लिख सकते हैं, x इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं ना root three into h. Done, एक काम हमने ये कर लिया, ठीक है। अब दूसरी चीज़ देखो, अगर 60 डिग्री को यूज़ करें तो फिर से हम h और x में रिलेशन निकाल सकते हैं। डन, तो चलो यहाँ से निकालते हैं। अब tan 60 डिग्री अगर देखूँ मैं तो this whole thing that is h plus two hundred plus two hundred कितना हो जाएगा, h plus four hundred and divided by क्या है, x है। फाइन। सो फ्रॉम हियर अब ये वैल्यू कितनी होती है, tan 60 डिग्री रूट थ्री होती है, ठीक है। अब from here what we have got, h plus four hundred equals to nothing but root three x, है ना, ये वैल्यू आई है। अब देखो x की जगह पे अगर मैं रूट थ्री एच रखूंगी तो हमारा काम बन जाएगा। तो h प्लस फोर हंड्रेड, ठीक है, equals to root three into हो गया अपना रूट थ्री एच, तो हमारे पास थ्री एच आ गई है वैल्यू। सो फ्रॉम हियर अगर आप निकालो एच की वैल्यू तो कितनी आ जा रही है, two h is equal to four hundred. So from here h की वैल्यू आ गई है टू हंड्रेड मीटर। तो देखो हमने यहाँ हाइट जो है उस क्लाउड की निकाल ली है कि this is two hundred metre, correct. तो h इक्वल्स टू जैसे ही वैल्यू निकली, निकली हमारे पास, अब ये वाला क्या आप पी सी की वैल्यू नहीं निकाल सकते? ऑफ कोर्स निकाल सकते हो। तो चलो थोड़ा सा कलर चेंज करके लिखा जाए। सो देयरफॉर अपने पास अगर मैं साइन थीटा लगा दूँ, साइन थर्टी डिग्री कितनी होती है वैल्यू, वन बाई टू, तो इसलिए ईजी हो जाएगा। एच अपॉन मैं लिख सकती हूँ P C, so therefore P C की वैल्यू कितनी हो जाएगी, h upon nothing but sine thirty degree, और साइन थर्टी डिग्री की वैल्यू होती है वन बाई टू, एच की वैल्यू है टू हंड्रेड मीटर, तो अपॉन वन बाई टू जैसे ही किया, so this is coming as four hundred metre. So this is the answer. कौन सा ऑप्शन है देख सकते हो। So option D is the correct answer, you can see. Understood. तो क्या था यहाँ पे मेन मुद्दा, कि मेन फंडा क्या था, क्वेश्चन को पढ़ो, ड्रॉ करो, ध्यान से ड्रॉ करो, समझो, और जब अपने आसपास चलते हो ना तो प्रैक्टिकली भी चेक किया करो कि भाई जब आप किसी एक छत पे खड़े होके रिवर में अपना इमेज देख रहे हो तो कितने डेप्थ पे दिख रहा है, और जब आप सीधा उसके किनारे पे, उसके बैंक पे खड़े होके देख रहे हो तो आपको कितना डेप्थ दिख रहा है, समझ रहे हो। तो इन सब चीज़ों से भी हमें आइडिया मिलता है कि कब और कैसे हमें उन लॉजिक को यूज़ करना है और प्रैक्टिकली क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्लियर, अंडरस्टूड। और इसके साथ ही अपनी properties of triangle and height and distance, उसके साथ ही साथ सोल्यूशन ऑफ ट्रायंगल की कॉन्सेप्ट डाउन होते हैं यहाँ पे फिनिश। आई एम श्योर आप सबको अच्छे से समझ में आया होगा। तो वेट करो मेरे मस्त प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए, जहाँ पे मैं आऊँगी लाइव और आपके सारे क्वेश्चंस को और साथ ही साथ मेरे बताए हुए सारे क्वेश्चन को आपको समझाऊंगी बहुत ही अच्छे तरीके से, राइट। तो you already know this is LearnoHub, free है पर बेस्ट है। थैंक यू और हमारे साथ बने रहो।